स्टेट्समैन को दिल्ली में लोग सिर्फ इसलिए जानते हैं कि ये हर साल फरवरी में विंटेज कार रैली कराते हैं। <laughs> टीवी नाइन की लॉन्चिंग होनी थी, उस समय बताते हैं कि मोदी जी ने किसी ने पूछ लिया उनके मालिक को, उनसे पूछ लिया कि यार जो सारे मुझे गाली देने वाले हैं सबको नौकरी दे दी क्या तुमने। <laughs> आज की तारीख में लल्लन टॉप कितना बड़ा मंच है, हाँ, कई टीवी चैनल से ज़्यादा है उनकी फॉलोशिप, लेकिन मेरा मानना है कि वो भी सब उसमें भी मैक्सिमम जो है फ्रॉडबाजी है।
पच्चीस मिलियन सब्सक्राइबर।
चौबीस घंटे से एक वीडियो पड़ी हुई है और उस पर दस हज़ार पंद्रह हज़ार व्यू हैं। खासतौर से मेरी जब दिल्ली में एंट्री हुई है कि यहाँ पर जिस तरीके से पत्रकार और इवन ऑफिस के अंदर जो बैठे हुए लोग हैं वो किस तरीके से बटे हुए हैं कि साहब ये वामपंथी है, ये लेफ्टिस्ट है, ये राइटिस्ट है, दक्षिणपंथी है, इस तरह की जो विचारधारा मैंने देखा यहाँ दिल्ली में ज़्यादा है।
My honor to be here and thank you very much. Let me have the pleasure of shaking you by the hand, as a Brit would say.
नमस्ते, the Jaipur dialogues podcast में आपका स्वागत है और आज के इस पॉडकास्ट में हमारे साथ हैं Harsh Kumar जी। आपका स्वागत है Harsh Kumar जी।
नमस्कार,
Harsh Kumar जी के बारे में आपको बता दें कि Harsh Kumar जी जो हैं वो पत्रकारिता से बहुत लंबे समय से जुड़े रहे हैं। अमर उजाला, दैनिक जागरण, पंजाब केसरी सरीखे जो प्रिंट मीडिया के बड़े-बड़े प्रतिष्ठान हैं उनमें आपने कार्य किया है और आजकल आपका यूट्यूब हर्ष की लाइव अत्यंत लोकप्रिय है। तो आपका स्वागत है हर्ष जी।
धन्यवाद।
तो आप अपने पत्रकारिता के संस्मरण कुछ बताएं, क्यों ये पत्रकारिता में ऐसा क्या है कि चाहे वो विशेषकर से अंग्रेजी पत्रकारिता में हम देखते हैं कि साहब कि ये जो जिसको मैं पंचमक्कार कहता हूँ और वैसे कुछ लोग लेफ्ट लिबरल बोलते हैं, इनका वर्चस्व कैसे है, क्यों है, और 2014 के बाद पूरा राजनीतिक वातावरण परिवर्तित होने के बाद भी उसी तरह से इनकी बादशाहत कायम है, ऐसा कैसे है?
हम्म, धन्यवाद। और मुझे लगता है कि इससे बेहतर मंच इस बारे में बात करने के लिए हो भी नहीं सकता था, क्योंकि जिस तरीके से राष्ट्रवादी पत्रकारिता को आपने एक नई लाइफ लाइन दी है, मैं आपको बताऊं, लोग इस बात को रियलाइज़ नहीं करते, लेकिन आपका मंच एक बहुत ही इतना बड़ा मंच है कि जिसको कोई इमेजिन कर नहीं सकता था कि ऐसा सेटअप भी कहीं बनाया जा सकता है। और सब लोग धीरे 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 इससे जुड़ते चले जा रहे हैं। मैं देख रहा हूँ आप लोगों ने कई पॉडकास्ट पहले भी बनाए हैं, कई सीनियर जर्नलिस्ट यहाँ पर आए हैं। तो इस मंच की कमी की वजह से ही ऐसा हुआ है।
<laughs> अच्छा।
हकीकत बात यह है कि जो प्लेटफॉर्म सेट हुआ 1947 के बाद, आज़ादी के बाद से, और आप सब जानते ही हैं कि यहाँ एक धारणा है कि अंग्रेजी के जो अखबार हैं ख़ास तौर से उनके बारे में कि अंग्रेजी के अखबार जो लिखते हैं वो सही लिखते हैं, ऑथेंटिक होता है और उनके सरकारों में सूत्र बढ़िया होते हैं, क्योंकि उनका ख़ास तौर से दिल्ली से संचालित होता है सारा, और दिल्ली में इन लोगों का राजनीतिक लोगों के साथ उठना बैठना, पार्टीज़ में लुटियंस जो जोन है पूरा इंडिया गेट आसपास, आप सब तो उससे परिचित हैं ही, वहाँ पर उठना बैठना रहता है। तो लोगों में एक धारणा बन गई कि साहब ये लोग जो उठते बैठते हैं इन लोगों के साथ, तो निश्चित रूप से इनकी खबरें भी बढ़िया होती होंगी, ज़्यादा ऑथेंटिक होती होंगी। तो इस इस धारणा का इन्होंने फ़ायदा उठाया। लंबे समय तक ये खेल चला। देखिए हमारे से पहले क्या हुआ वो तो मुझे कुछ आइडिया नहीं है, लेकिन जिस समय मैं कॉलेज टाइम की बात बताता हूँ मैं आपको अपने, जब मैं कॉलेज में पढ़ रहा था तो आपको पता था उस समय तो क्षेत्रीय अखबार भी नहीं थे, ये अमर उजाला जागरण वगैरह अखबार भी नहीं हुआ करते थे। हमारे यहाँ इधर उत्तर प्रदेश में ये दिल्ली से छप के अखबार जाते थे, दो दिन पुरानी खबरें उनमें छपा करती थी।
नव भारत टाइम्स जैसे,
नवभारत टाइम्स, हिंदुस्तान, दो अखबार थे, ये हिंदी के अखबार थे। अमर उजाला जागरण तो लेट एटीज़ में आए, बाद में आए। तो इसमें
और उत्तर प्रदेश में आज और स्वतंत्र भारत चला करता था।
आज था, लेकिन आज जिस समय मैं अपनी बात कर रहा हूँ उस समय आज लगभग ख़त्म हो चुका था, उसका प्रसार बिल्कुल ख़त्म था, उसके रिपोर्टर नहीं रहे थे। कुछ मानव, पता नहीं मानव करके एक विश्व मानव करके एक अखबार हुआ करता था, लखनऊ से वो पाइनियर आया गया आया करता था, लेकिन हाँ स्वतंत्र भारत आया करता था।
पायनियर और स्वतंत्र भारत एक ही उस वक्त था।
लेकिन ये उस समय जबकि मैं बात कर रहा हूँ उस समय ये सब एकदम मृत प्राय हो चुके थे। दिल्ली के ही अखबारों पे सब डिपेंड था। अगर आज मर्डर हुआ तो दो दिन बाद वो खबर छपेगी, दो दिन बाद आपको पढ़ने को मिलेगी। तो ये सारा इस इस तरीके से ये तंत्र सारा का सारा चल रहा था। फिर जब क्षेत्रीय पत्रकारिता शुरू हुई तो इन सब लोगों ने क्षेत्रीय खबरें छापनी शुरू की, गली मोहल्ले की खबरें छपने लगी। तो उसके बाद ये सारा आगे बढ़ा और लगा कि हाँ कि हिंदी पत्रकारिता भी अब किसी मकाम पर पहुंच रही है, उसे एक प्लेटफॉर्म मिल गया है। तो हर तरह की विचारधारा के लोग आए। तो मैं बता रहा था कि कॉलेज टाइम में जब हम पढ़ते थे तो चिट्ठी लिखने का एक शौक़ सभी को होता है जो पत्रकारिता में आते हैं उस उस दौर में, आजकल तो नहीं है वो सब। तो हम चिट्ठी लिखते थे, वो लेटर टू एडिटर्स जो होता था। <laughs> तो आपने तो देखा होगा, आपने तो खुद ये सब काम किए हैं।
<laughs> मैं उस समय मैं अपने कॉलेज टाइम, मेरा कॉलेज कलकत्ता में हुआ था, मैं था मेरीन इंजीनियरिंग कॉलेज कलकत्ता में।
अच्छा। अच्छा।
तो वहाँ मुझे तो लिखने पढ़ने का शौक़ था, तो मैं वहाँ केवल एक समाचार पत्र होता था अंग्रेजी का, दी स्टेट्समैन, तो उसको पता नहीं कितने मैंने लिखे होंगे लेटर्स टू the editor, कभी नहीं छपा।
हाँ। और द स्टेट्समैन की कनॉट प्लेस में जाइए, सबसे शानदार बिल्डिंग है, आपने देखी होगी। कनॉट प्लेस में आप जाइए, बारह खंबा रोड की तरफ आप टर्न करेंगे जब मॉडर्न स्कूल की तरफ, तो स्टेट्समैन बिल्डिंग जो है वो आर्किटेक्ट का एक नमूना मानी जाती है। ये सारे वामपंथियों का एक गढ़ था ये। उन लोगों ने कभी इंदिरा गांधी के समय में ये सब इतनी बड़ी बड़ी ज़मीनें यहाँ पे हथियाई और वहाँ पे ये इतनी शानदार शानदार बिल्डिंगें खड़ी की हैं।
जबकि स्टेट्समैन का दिल्ली में कोई नाम लेवा नहीं था।
आज भी नहीं है।
<laughs>
स्टेट्समैन को दिल्ली में लोग सिर्फ इसलिए जानते हैं कि ये हर साल फरवरी में विंटेज कार रैली कराते हैं। वो जो पुरानी गाड़ियाँ होती हैं ना वहाँ लुटियंस में, जो सब लोगों के घर पे पड़ी हुई हैं पुरानी, वो ब्रिटिश पीरियड की, तो उनकी एक कार रैली फरवरी में होती है और उसका बोर्ड जो है स्टेटमेंट बिल्डिंग के बाहर आपको परमानेंट लगा हुआ मिलेगा कि वो कार रैली फरवरी के इतनी से इतनी तारीख के बीच में होगी।
हम्म।
तो बस उस वो होता है, बाकी इनका कोई और आधार यहाँ पे है नहीं। और इधर दिल्ली में तो ये पढ़ा ही नहीं जाता था। तो उसमें लेटर टू एडिटर हम लोग भेजते थे, तो उसमें से दस पाँच लाइनों का काट कूट के वो छाप देते थे। तो ये हकीकत बात तो यही है कि जिस तरह की मानसिकता के लोग वहाँ बैठे हुए थे, संपादक लोग, उप संपादक जो एडिटर है वहाँ पे लेटर्स को एडिट करते थे, उन सब लोगों की सोच जिस तरह की थी उसी तरह का मीडिया बना हुआ था, कोई मंच था नहीं दूसरा। फिर धीरे धीरे इलेक्ट्रॉनिक चैनल्स आए, उनमें प्रभाव निश्चित रूप से जो लोग गए शुरू में वो भी इन्हीं में से लोग गए। एनडीटीवी डॉक्टर प्रणव राय ने बनाया, ये सब उसी मानसिकता के लोग थे, इनका प्रभाव रहा, इसी तरह के लोगों की भर्तियां हुई। तो हकीकत बात यह है कि मंच का जो अभाव होता है ना संजय जी, वो बहुत ही प्रतिभाओं को या बहुत तरह की मानसिकताओं को, सोच को, उनको ख़त्म कर देता है। लेकिन जब एक मंच मिल जाता है, एक प्लेटफॉर्म मिल जाता है, तो वो ब्लूम करने लगता है, उभरने लगता है, सामने आने लगती है चीज़ें। जैसे सोशल मीडिया है आज के दौर में, सोशल मीडिया पे अब अब हमें किसी को लेटर लिखने की ज़रूरत नहीं है। मैं चाहूँ अपनी फेसबुक पे कितनी भी लंबी पोस्ट लिख दूँ, कोई एडिट नहीं करेगा उसे। एडिट करने का ऑप्शन मेरे पास है, ट्वीट कर सकता हूँ मैं, यूट्यूब पे वीडियो बना सकता हूँ, इंस्टाग्राम पे रील्स बना सकता हूँ। तो ये जो मंच का अभाव था, इसकी वजह से ये सब चीज़ें हो रही थी। और 2014 के बाद तो आपको पता ही है कि जिस चीज़ का इस्तेमाल कभी इन लोगों ने किया, मोदी जी उसी का इस्तेमाल करके आए। <laughs> उन्होंने भी कुछ दो चार मीडिया हाउस पकड़े अपने और सारा, अब देखिए किस तरह से तंत्र खड़ा होने लगा है। अब स्थिति ये है आज के दौरे तारीख में कि आपके जो पंचमक्कार जिन्हें आप कहते हैं, इस मानसिकता के जितने भी लोग हैं, अब उन्हें नौकरियां छोड़ छोड़ के उन्हें सबको यूट्यूबर बनना पड़ रहा है। <laughs> वरना एक समय इनकी स्थिति ऐसी थी कि ये आपको नौकरी देते थे ये, और आपका इंटरव्यू लेते थे, सारा कुछ आपको देख देखते थे कि ये किस मानसिकता का आदमी है, क्या लिखा है, पुराने लेख देखते थे, उससे ये चीज़ें पहचान लेते थे कि ये किस तरह की सोच का आदमी है, तो उनको आगे बढ़ने का मौका ही नहीं मिलता था। ये सब चीज़ें थी।
तो हमारे अजीत अंजुम जी जो इस समय यूट्यूबर्स में बहुत प्रचलित हैं, तो उनके साथ हुआ क्या?
हम्म।
वो तो बहुत बड़े, जिसको बोलते हैं एक तरह से एक इंस्टीट्यूशन हुआ करते थे।
अजीत अजीत अंजुम का तो पता नहीं ये कैसे बदलाव आया इनके उसमें, वरना ये जब जुड़े थे ये तो इसमें जुड़े थे इंडिया टीवी में, rajat sharma वाले चैनल में लंबे समय तक शायद ये रहे हैं, ये तो मुझे पता नहीं है। फिर इसके बाद न्यूज़ 24 में भी रहे थे कुछ समय के लिए, फिर टीवी नाइन भारतवर्ष की लॉन्चिंग, और ये खुद अपना किस्सा बताते हैं, आप कभी इनके चैनल पे पढ़े भी हैं वीडियो इन्होंने बनाया है कि मैं किस वजह से हुआ। इनका जो टीवी नाइन की लॉन्चिंग होनी थी उस समय बताते हैं कि मोदी जी ने किसी ने पूछ लिया उसके मालिक को, साउथ के हैं शायद वो, उनसे पूछ लिया कि यार जो सारे मुझे गाली देने वाले हैं सबको नौकरी दे दी क्या तुमने? <laughs> अब वो जो है एक एक और है विनोद कापड़ी।
हाँ, विनोद कापड़ी।
अब बताते हैं कि विनोद कापड़ी जो है सीनियर पोस्ट पे थे, वो मोदी जी को रिसीव करने के लिए आए थे, लॉन्चिंग का दिन था और वो रिसीव कर रहे थे उन्हें, और उन्होंने जाके अंदर अजीत अंजुम से कह दिया कि आप तुम्हारे बारे में बार बात हो रही थी कि मुझे गाली देने वाले सारे आपने नौकरी पर रख लिए।
हम्म।
तो वो अजीत अंजुम का जो कहना है, उनका ये कहना है कि वो मेरा ट्रिगर पॉइंट है उनका। <laughs> उसके बाद वो फिर वो मोदी जी के पक्के दुश्मन बन गए।
हम्म।
वहाँ से इनकी होती है शुरुआत। वैसे उससे पहले मैं बताऊँ, जब ये दूसरे चैनल्स में थे, इंडिया टीवी में थे, उस समय रवीश कुमार एनडीटीवी में हुआ करते थे, तो राइवलरी भी रही है उस समय, तो एक दूसरे पर ये कटाक्ष भी किया करते थे। लेकिन आज की तारीख में तो रवीश कुमार का इंटरव्यू इन्होंने लिया, जब नौ नौकरी छोड़ी रवीश कुमार ने, नौकरी जब छोड़ी वहाँ से एनडीटीवी से भगाए गए वो, तो उसके बाद जो है सबसे पहला इंटरव्यू इन्होंने ही लिया था अजीत अंजुम ने।
हाँ हाँ हाँ, वो देखा वो देखा था मैंने। हम्म।
तो अब तो स्थिति ये हो गई है कि देखिए संजय जी, सबसे मेन चीज़ क्या होती है कि आप किसी को अपने साथ अगर लेके चलना चाहते हैं तो आपको उसको सपोर्ट करना होगा हर तरीके से। जैसे ये मंच बन रहा है इनका, अब यूट्यूब पर भी कई प्लेटफार्म इस तरह के हो गए हैं, जो ये पंचमक्कार हैं, ये कई प्लेटफार्म बन गए हैं, सत्य हिंदी वाले हैं ये सब लोग इस तरह के कई, एक नया आ गया है द रेड माइक, जो The red mic, वो ये संकेत उपाध्याय हुआ करते थे एनडीटीवी में, उनके फादर बीबीसी में एडिटर रहे, मधुकर उपाध्याय उनके बेटे हैं।
The red? अच्छा,
तो वो रवीश कुमार के बाद संकेत उपाध्याय वहाँ के रवीश कुमार बन गए थे पिछले एक डेढ़ साल में।
अच्छा।
हाँ, और एक रिपोर्टर है सौरभ शुक्ला, एक सुनील सैनी है, वहाँ प्रोड्यूसर थे, सीनियर एडिटर। उन सब लोगों ने मिलके ये रेड माइक के नाम से चलाया है और वो अब सत्य हिंदी डॉट कॉम का सबसे बड़ा राइवल होगा आने वाले समय में।
वैसे सत्य हिंदी डॉट कॉम जो है वो प्रोग्राम्स तो खूब बनाता है, लेकिन उसकी फॉलोइंग बिल्कुल ही नहीं है,
हम्म। फॉलोइंग बिल्कुल नहीं है, व्यूज़ बिल्कुल नहीं आते हैं।
व्यूज़ बिल्कुल नहीं आते उसको।
हाँ, ये इसमें पता नहीं इन्होंने क्या किया हुआ है, मुझे तो पता नहीं है। अब हमारे तो जितने भी फॉलोअर हैं, मैंने कुछ एक्सपर्ट्स को दिखाया अपना चैनल, वो कहते हैं कि आपके ऑर्गेनिक फॉलोअर्स हैं जो सही में आपको देख के आते हैं। पता नहीं ये लोग भाई अच्छा खासा इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया, हो सकता है फॉलोअर्स भी खरीद लिए हों कहीं से। अब आप, अब आप हाँ मैं बता दूँ, होता है बिल्कुल।
हाँ, फॉलोअर्स फॉलोअर्स खरीदे जाते हैं, कुछ लोग करते हैं, लेकिन अगर ग्रोथ ऑर्गेनिक नहीं होती तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होता।
उसका फिर यही होता है कि आपके चार मिलियन फॉलोअर हैं और आपको चार चालीस हज़ार भी किसी वीडियो पे व्यू नहीं आ रहे हैं, तो इस इट मीन्स ये है कि आपका जो फॉलोअर है या आपका जो सब्सक्राइबर है वो जेन्युइन नहीं है। आप ये देखें ना, आज की तारीख में लल्लन टॉप कितना बड़ा मंच है, जैसे
उसके तो पच्चीस मिलियन सब्सक्राइबर
हाँ, वो इस तरह के उसमें वर्ल्ड के शायद टॉप ट्वेंटी चैनल्स में है, मीडिया इंडस्ट्री में जो जुड़े हुए लोग हैं, कई टीवी चैनल्स से ज़्यादा है उनकी फॉलोअरशिप। लेकिन मेरा मानना है कि वो भी सब उसमें भी मैक्सिमम जो है फ्रॉडबाजी है। आप उसमें देखिए कि चौबीस घंटे से एक वीडियो पड़ी हुई है और उस पर दस हज़ार पंद्रह हज़ार व्यू हैं, तो ये तो point zero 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 one percent भी आपके चैनल को नहीं देख रहे। इसका मतलब जो सब्सक्राइबर है वो कभी नोटिफिकेशन उसके पास जाता ही नहीं है, वो आपके वीडियो पे क्लिक भी करके नहीं देखता है। कोई एक आध वीडियो होता है वो चल जाता है। अब एवरेज के हिसाब से एक दिन एक मेरे मित्र हैं, उन्होंने बताया कि वो चैनल को उसकी जो डिटेल्स सारी लेते हैं और चैनल को देखने के बाद ये बता देते हैं। तो उन्होंने वो मेरे से एक दिन ये कह रहे थे कि भाई हर्ष जी आपकी जो रिटेंशन है वो रवीश कुमार के चैनल से भी ज़्यादा है। मैंने कहा क्या, क्यों? उन्होंने कहा कि आपके पाँच लाख, साढ़े चार, पाँच लाख के करीब फॉलोअर्स हैं और आपकी रिटेंशन पर वीडियो पे इतनी आ रही है, रवीश कुमार की तो उसके दस परसेंट भी नहीं पहुंच पा रही, जबकि उसके आठ मिलियन के करीब पहुंचने वाले हैं। तो इसमें होता है, खेल होता है। और ये जो टूल किट कहते हैं ना जिसे आज की भाषा में, ये सब तरीके से आपको सपोर्ट करते हैं मेरा। ये आपको फॉलोअर भी देंगे, पैसा भी देंगे, व्यूज़ भी देंगे, सब कुछ देते हैं ये। लेकिन क्या है कि जो आपको इस तरीके से अवांछनीय तरीके से आपको सपोर्ट करना चाहता है वो आपको जेन्युइन व्यूज़ तो नहीं दे सकता। आपके हर वीडियो पे आपको ये नहीं कि आपको दस लाख पार चला देगा।
और उसके एक्सपेक्टेशंस भी आपसे जेन्युइन नहीं होते।
बिल्कुल सही कहा आपने, एक्सपेक्टेशंस भी उनके जेन्युइन नहीं होते, वो उनकी इच्छाएं कुछ और होती हैं। वो वो कायदे से आपको प्रमोट नहीं कर रहे हैं या आप वो सहयोग नहीं कर रहे हैं, उनकी इच्छाएं कुछ और हैं, उनका टारगेट कहीं और है, वो किसी और चीज़ को हिट करना चाहते हैं। तो मैं तो आपसे आपको मैं कभी मौका इस इस तरह के मौके की तलाश थी मुझे कि मैं आपको धन्यवाद दूं कि आपने इस तरह का जो राष्ट्रवादियों का जो जमावड़ा शुरू किया है और जयपुर डायलॉग का जो इवेंट है, इस तरह के मंच की आवश्यकता थी। और मेरा मानना है कि इसे अब आप जयपुर से बाहर भी निकालिए और <laughs> बिल्कुल जयपुर डायलॉग दिल्ली में क्यों नहीं हो सकता या फिर लखनऊ में क्यों नहीं हो सकता, बाहर भी किया जा सकता है। तो ये तो एक मंच बन गया है, नाम ही तो है जयपुर डायलॉग, लेकिन उससे जो विचारधारा पनप रही है उसे ब्लूम करने की आवश्यकता है और हर एक के बस की है भी नहीं ये सब कर पाना।
धन्यवाद आपको बहुत बहुत।
हाँ हाँ हाँ।
मैं आपसे आपके संस्मरण सुनना चाहूँगा कि जब पत्रकारिता में आपने प्रवेश किया तो आपको वहाँ पर किस तरह का वातावरण मिला, उसे आपने कैसे एडजस्ट किया और आगे कैसे बढ़े?
हम्म। देखिए, शुरुआत में तो जब हमने शुरुआत की लेट नाइन्टीज़ में, तो उस समय तो उस तरह की चीज़ें थी भी नहीं। जो पत्रकारिता में लड़के आते थे वो अपना सीधा डिग्री डिप्लोमा किया, पत्रकारिता में आ गए, एक तरह से एक जॉब हुआ करती थी कि साहब नौकरी करनी है, उस तरह की चीज़ थी उस समय तो। लेकिन धीरे धीरे जब हम, ख़ासतौर से मेरी जब दिल्ली में एंट्री हुई है लगभग तेरह के आसपास, बारह तेरह के आसपास, यहाँ पे आने के बाद जो मैंने चीज़ें देखी कि यहाँ पर जिस तरीके से पत्रकार और इवन ऑफिस के अंदर जो बैठे हुए लोग हैं वो किस तरीके से बटे हुए हैं कि साहब ये वामपंथी है, ये लेफ्टिस्ट है, ये राइटिस्ट है, दक्षिणपंथी है, इस तरह की जो विचारधारा मैंने देखा यहाँ दिल्ली में ज़्यादा है, नेशनल जो मीडिया है उसमें ज़्यादा है, क्षेत्रीय पत्रकारिता में इतना वो नहीं था।
हम्म हम्म।
और मैंने तो उत्तर प्रदेश में की पत्रकारिता, तो यहाँ पे दिल्ली में आने के बाद मैंने देखा कि यार बड़ा बटा हुआ है। और जब दिल्ली में आता है तो एक किसी छोटे से शहर से आया हुआ जो पत्रकार होता है उसकी ये इच्छा रहती है कि मैं बीबीसी, आज तक किसी बड़े संस्थान से जुड़ूं। मैंने भी शुरुआत यहीं से की थी। बीबीसी में एक वेस्ट यूपी के ही संपादक हुआ करते थे, उनका मैं नाम नहीं लूँगा क्योंकि वो अब है नहीं यहाँ। तो उनसे उनके उनसे किसी के माध्यम से उनसे हमारा संपर्क हुआ था, तो मिले उनसे, बातचीत भी हुई और इंटरव्यू तक भी बात पहुँची, कुछ लोगों से संपर्क भी हुआ। तो उन्होंने कहा कि ठीक है हम बताते हैं आपको। इसी बीच मैंने पंजाब केसरी ग्रुप का एक अखबार शुरू हो रहा था दिल्ली से, नवोदय टाइम्स, वो ज्वाइन कर लिया था। और बीबीसी के सामने वाली बिल्डिंग में ही वो ऑफिस है <laughs> जहाँ बीबीसी का ऑफिस है दिल्ली में कनॉट प्लेस में, उसी के सामने वो ऑफिस था।
अच्छा। हाँ।
वहाँ के संपादक जी जो आकुश श्रीवास्तव जी थे, वो अमर उजाला में मेरे सीनियर रहे थे बहुत पहले। तो उन्होंने मुझे वहाँ रख लिया और नया अखबार वहाँ शुरू हो रहा था तो नया नया सेट पर लग रहा था, उसमें आसानी से एडजस्ट हो गए। लेकिन फिर भी मन में ये बना रहा कि यार वो बीबीसी में बात हुई थी, वहाँ क्या हुआ, यहाँ क्या हुआ, मन में बना रहा। कई महीने गुजर गए, पाँच छः महीने गुजर गए। बाद में मुझे बताया गया कि यार वो कुछ एच आर वेच आर वालों ने कुछ लफड़ा लगा दिया उसमें और उन्होंने कहा कि नहीं हो सकता आपका काम यहाँ पे।
हम्म।
तो फिर मैंने इंटरनली कुछ, अब क्योंकि मुझे भी आए हुए दिल्ली में लगभग साल छः महीने हो गए थे, मैंने और लोगों से संपर्क किया।
हम्म।
कुछ एक दो साथी मेरे वहाँ पे पहले से काम कर रहे थे, अभी भी हैं, एक दो तो छोड़ गए। उनसे मैंने पूछा, तो उन्होंने कहा कि भाई यहाँ वो जो <laughs> जे एन यू और आई I am C से आते हैं ना निकल के, उन्होंने उन्हें रखा जाता है यहाँ, तुम भूल जाओ यहाँ रखे जाने की, हार्ड कोर लेफ्ट होना चाहिए।
हाँ। हार्ड कोर लेफ्ट होना चाहिए मतलब। हम्म।
और उसने एक बड़ा, संजय जी बड़ा दिलचस्प उदाहरण दिया। 2014 का चुनाव जब आया मोदी जी वाला, पहले वाला, उस समय उन्होंने कहा कि कोई संपादक थे वहाँ पे, मुझे याद नहीं आ रहा क्या नाम था उनका, बहुत सारे एडिटर्स होते हैं वहाँ पे, कोई रेडियो का होता है, कोई यूट्यूब का होता है, कोई प्रिंट उसका डिजिटल का होता है, कई तरह के संपादक होते हैं। तो उन्होंने कहा कि उन्होंने एक मीटिंग बुलाई सबकी कंपाइल्ड, सारे जितने भी सब एडिटर्स थे, ट्रेनीज इवन, सब लोगों को बुलाया और उन्होंने कहा कि भाई देखिए अब नरेंद्र मोदी का नाम फाइनल हो गया है प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट के लिए, तो उनके बारे में कुछ बनाइए आप बढ़िया, इनकी वहाँ गुजरात में क्या परफॉर्मेंस रही, कैसे सीएम रहे हैं, वहाँ के लोगों से बात करो।
ये चुनाव से पहले की बात।
चुनाव से पहले की 2014 का चुनाव, जब मतलब जब 2013 और 13 के लास्ट की बात है ये, दिसंबर वगैरह की।
हम्म। हाँ, जब उनको कैंडिडेट डिक्लेयर कर दिया था।
हाँ हाँ, मेरे मेरे ये चीज़ इसलिए, ये डेट मुझे इसलिए भी याद रहती है, सचिन तेंदुलकर की रिटायरमेंट वाली जो सीरीज खेली जा रही थी वो वेस्ट इंडीज वाली, उन दिनों की बात है ये, उन दिनों ये सब चीज़ें चल रही थी। तो बातचीत चलती रही वहाँ पे, उन्होंने मीटिंग बुलाई और उस मीटिंग में ये कहा गया कि भाई एक बंदा या एक डेस्क ऐसी होगी जो प्रो मोदी न्यूज़ बनाएगा, क्योंकि चुनाव है और विपक्ष थी उस समय बीजेपी, विपक्ष के प्राइम मिनिस्टरियल कैंडिडेट हैं, तो उनके बारे में कौन लिखेगा। तो उन्होंने बताया कि लिटरली एक भी हाथ नहीं उठा पूरे न्यूज़ रूम में।
<laughs> आगे जो भी उठाएगा वो ब्रांड हो जाएगा, बाद में परेशानी हो जाएगी।
हाँ, दोनों ही उनकी चीज़ें मन में थी। द उसके दोनों ही पहलू हैं जो आपने बात कही, या तो इस तरह के वहाँ लोग थे ही नहीं, या अगर कोई था भी तो उसे डर था कि अगर अब मैंने लिखा तो अब नहीं तो बाद में मेरे पे गाज गाज गिरेगी, मुझे भगा दिया जाएगा यहाँ से। तो उसने मुझे बताया, वो क्या है कि वहाँ कनॉट प्लेस में जहाँ हमारा ऑफिस है उसी के ऑफिस के सामने बीबीसी का है, तो हम लोग शाम को चाय के खोखे वगैरह होते हैं वहाँ पे, जो उस पर चाय पीने के लिए आते थे सब लोग। तो मेरा वो दोस्त है, वो इस स्मोकिंग का बड़ा शौकीन है, वो स्मोकिंग के लिए आता था। तो उसने बताई ये सब बातें। उसने कहा कि यार हद होगी, बताओ एक भी आदमी जो है <laughs> मोदी के फेवर में लिखने के लिए तैयार नहीं है वहाँ पे।
और उसमें एडिटर ने एडिटर ने नाराज़गी जताई, उन्होंने कहा कि यार ये ठीक नहीं है।
हम्म।
हकीकत बात तो यही है, जो अच्छे एडिटर संपादक होते हैं वो उनका उनका तो इवन कुछ संस्थानों में तो मैंने ऐसा भी देखा है कि वो जातीय बैलेंस भी बनाकर चलते हैं कि इस डेस्क पर एक अगर सवर्ण है, ब्राह्मण है या राजपूत है, उसके साथ एक मुस्लिम भी रखो, एक <laughs> ओबीसी भी, इत, इतना तक सोचते हैं वो लोग। हालांकि मैं पत्रकारिता में इसका कोई पक्षधर नहीं हूँ। पत्रकारिता तो मैं जैसे हमारी आर्मी है उस तरह से मानता हूँ कि उसमें इन सब चीज़ों के लिए कोई गुंजाइश नहीं है, लेकिन वहाँ ऐसा था और बड़ा मुझे भी अफसोस हुआ। मैंने कहा यार ऐसा है क्या? हाँ, मैंने कहा यार मैंने तो अपना एक साल हो गया मुझे तो इंटरव्यू इंटरव्यू हुए, मुझे बुलाया ही नहीं है उन्होंने। कहने लगा कि वो उन्हें जब वो ऐसे लोगों को रखेंगे नहीं तो वहाँ लिखने वाले आएंगे कहाँ से? हकीकत बात यही है। और Indian Institute of Mass Communication है, आप तो जानते होंगे, जेएनयू की और उसकी दीवार एक ही है, वो बीच में एक दीवार है, उधर फान जाओ तो आप जे जेएनयू में पहुंच जाओगे, इधर आईएमसी में।
हाँ, बगल में ही है। हाँ।
हमें पता भी नहीं था जब हम पत्रकारिता की शुरुआत कर रहे थे संजय जी, मैं आपको बताऊं तो आईएमसी के बारे में हम तो जानते नहीं थे। मुझे किसी ने कहा कि यार आपकी जो पत्रकारिता होती है इसमें एक Indian Institute of Mass Communication है और बहुत ही बड़ा प्रतिष्ठित संस्थान है, आप लोगों को उसका ट्राई करना चाहिए, वहाँ पे एडमिशन वगैरह लेके देखो। तो मैं बताऊँ आपको, मैंने जब वो एग्ज़ाम दिया था उसका एक बार दिया, वो मेरा लास्ट चांस था। ओवर एज हो जाते हैं फिर उसके बाद, उसका एक होता है ना कि इतनी एज तक दे सकते हैं, तो उसके बाद फिर मैं उसे दे नहीं पाया।
हाँ हाँ हाँ।
लेकिन बहुत सिंपल सा था, अगर मुझे दूसरा चांस मिला होता मैं निश्चित रूप से वो कर लिया होता, लेकिन अब कर लिया होता तो मैं भी क्या पता <laughs> वहाँ जाके वो कहते हैं कि ना वहाँ अच्छे बच्चों का डीएनए चेंज कर देते हैं और भर देते हैं सब चीज़ों को आपके दिमाग में कूट कूट के, वो कहीं ऐसा ना कर देते <laughs> बच गए वहाँ जाने से।
हाँ,
तो ये इस तरह के अनुभव रहे छोटे मोटे। बाद में फिर मैंने आपको बताता हूँ, फिर थोड़ा सा उसी से जोड़ते हुए बीबीसी वाले अनुभव से, मैंने आज तक में डिजिटल में तीन बार इंटरव्यू दिया।
अच्छा।
हम्म। एक बार तो किसी ने कहा लल्लन टॉप में इंटरव्यू नहीं था वो, लेकिन लल्लन टॉप का एक सूत्र था, हमारा मित्र था, उसने लल्लन टॉप की जो टीम थी उनको मेरे कुछ वीडियो कंटेंट, जब शुरुआत मैंने यूट्यूब चैनल की शुरुआत 2018 में कर दी थी, तो उस समय उन्होंने किसी ने कहा था कि मैं आपके वीडियो वहाँ दिखाता हूँ और वो अच्छे हैं, आपका कंटेंट बहुत बढ़िया है, आपकी व्यूवरशिप भी बढ़िया तेज़ी से बढ़ रही है। तो उन्होंने लल्लन टॉप वालों से बात की, उन्होंने मना कर दी। मुझे नहीं कि वो मेरा दोस्त था वो जो उसने बताया कि भाई नहीं, वो मना कर रहे हैं कि नहीं आपका तो ऑलरेडी एक अपना वो मंच है और वो आपको नहीं उसमें एडजस्ट करेंगे। फिर वहाँ पे डिजिटल के एक हेड हैं, नाम नहीं लेना चाहूँगा, वो अभी भी सीनियर पोस्ट पर है बहुत वहाँ, और मुझे पहले से ही जानते थे। एक बार मैं चंडीगढ़ में उनसे मिला था, तो उन्होंने कहा कि यार आ जाओ आप और हम टीम यहाँ पे बढ़ा रहे हैं, उसकी आवश्यकता है। तो उन्होंने आज तक का जो डिजिटल है उसके लिए मुझसे, हालांकि मैं इतने साल हो चुके थे पत्रकारिता में, पंद्रह बीस साल हो चुके थे, तो कोई टेस्ट देने की मुझे ज़रूरत तो थी नहीं, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं यहाँ टेस्ट तो सबका होता है, टेस्ट होगा जैसे भी पत्रकारिता में होते हैं सब तरह से, उसी तरह से एंट्री होगी प्रॉपर, बाकी काम आपका हो जाएगा। तो उसमें वो इंटरव्यू भी हुआ, टेस्ट भी हुआ, सब बहुत बाएं हाथ का खेल था, ऐसा कोई बड़ी चीज़ नहीं होती, वो सब हमने कर दिया। वहाँ पे भी वही बीबीसी वाला फिर काम, एक महीना <laughs> एक महीना हो गया, दो महीना हो गया, तीन महीना हो गया, इंतज़ार करते करते मैं उन्हें फ़ोन करता और उन्होंने कहा यार हमारी तरफ से तो ओके ही है, पता नहीं कहाँ अटका हुआ है मामला। फिर बाद में वहाँ भी आज तक में भी क्या था कि मेरे कुछ जूनियर्स वहाँ पे ट्रेनी के रूप में पहुँचे, तो एक दो ने फ़ोन किया कि सर आपका नहीं हो गया, वो आपका जो सोशल मीडिया प्रोफाइल है, फेसबुक ट्विटर, वो सब इन लोगों ने चेक कर लिया है और वहाँ के वहाँ के एक एडिटर हैं, वो बीबीसी में हुआ करते थे कभी, वो बीबीसी यहाँ आए हैं और वो तो सारे वो जो लेफ्टिस्ट हैं उसी तरह के लोगों को यहाँ पे रखते हैं।
हम्म।
देखिए ये कितनी मतलब एक चौंकाने वाली बात है। आज तक को कभी कहा जाता था कि ये साहब प्रो मोदी है, प्रो बीजेपी है, उस पर इनका वो था सारा का सारा फोकस, लेकिन वहाँ पर देखिए डिजिटल में सब इसका कब्जा है। मुझे लगता है कि ये सब लोग बैलेंस भी बना के चलते हैं, एक ही लल्लन टॉप में सारे वामपंथी हैं, तो ये बैलेंस भी बनाने की कोशिश होती है। अरुण पुरी की कुछ ऐसी भी सोच रही होगी कि यार थोड़ा सा बैलेंस बना के चलना चाहिए।
हाँ, अरुण पुरी का देखिए ना आप, ये इंडिया टुडे में तो एक तरफ राजदीप सरदेसाई को रख रखा है, तो दूसरी तरफ
हाँ, सुधीर चौधरी है,
सुधीर चौधरी को इधर ले आए हैं, दूसरी तरफ वहाँ पे गौतम सावंत भी है, गौरव सावंत।
हम्म, हाँ गौतम सावंत, गौरव सावंत तो मुंबई में वाले जो, हम्म हम्म,
हाँ, तो वो गौरव सावंत जो है वो
वो तो बैंड वाले उनमें है जो इंडिया अलायंस वालों ने बैन किए थे, उसमें नाम था गौरव सावंत का तो।
आ, हाँ, तो आप ये देखिए किस तरह से उनका जो है बिल्कुल
हाँ, तो ये बैलेंस बना के चलते हैं, और बैलेंस बना के चले रहते तो एनडीटीवी भी नहीं बिकता। मेरा मानना तो यही है, अगर बैलेंस उन्होंने बनाया होता एनडीटीवी बिकता नहीं।
शिव शिव अरूर भी इंडिया टुडे में ही है, तो उसको भी बैन किया था इन्होंने।
हाँ, शिव अरूर भी है, हाँ उसको भी बैन किया था। शिव अरूर का तो वीडियो अभी मोदी जी ने ट्वीट कर दिया, वो तो स्टार बन गया, वो इन सबसे आगे निकल गया।
<laughs>
शिव अरूर ने उस दिन एक वो इंट्रो बनाया था, आपने शायद देखा भी हो उसका, चार मिनट का, जिस दिन ये चुनाव के नतीजे आ रहे थे, तो उस दिन उसने एक बड़ा शानदार इंट्रो बना इंट्रो बनाया।
हम्म। हाँ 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 हाँ।
उसने कहा कि अब ये कहा जाएगा कि ईवीएम में गड़बड़ हो गई, फलां हो गया, ढिमका हो गया, क्या होता है, विधानसभा चुनाव तो पहले भी हारे थे, लेकिन 2004 में लोकसभा में हार गए थे इन तीनों राज्यों को।
हम्म। हाँ हाँ हाँ
तो उसने इतना अच्छा शिव अरूर ने इंट्रो बनाया, बहुत बहुत अच्छा बोलता भी है वो, बहुत अच्छा बनाता है।
तो उसे मोदी जी ने ट्वीट कर दिया, चार मिनट का था उसका वो, उसे मोदी जी ने कोट करते हुए ट्वीट कर दिया, वो स्टार बन गया। तो ये लोग बैलेंस बना के चलते, ये बात तो सही बात है। लेकिन जैसे मैं कह रहा हूँ कि एनडीटीवी वालों ने बैलेंस अगर बनाया होता तो शायद ये दिन ना देखने पड़ते। और देखिए मैं आपको बताऊँ, सुशांत सिन्हा ने ही एक बार किसी वीडियो में कहा था या कोई फेसबुक पे पोस्ट लिखी थी, सुशांत सिन्हा पहले इसमें हुआ करते थे एनडीटीवी में, रवीश कुमार इनके बॉस हुआ करते थे, अभिसार वगैरह ये सब लोग। तो उसमें सुशांत सिन्हा ने रवीश कुमार के बारे में बताया था एक बार कि जब 2008 की मंदी आई थी और पत्रकारिता में छटनी हो रही थी तो सैकड़ों की संख्या में एनडीटीवी से लोग निकाले जा रहे थे। और ये रवीश कुमार जो आज आंदोलनकारी बनते हैं इतने बड़े, ये बेसमेंट में पार्किंग थी गाड़ी की, वहाँ पे ये अपना शो करने के बाद उसमें बैठ रहे थे। तो कुछ लोगों ने ये तय किया जिन्हें निकाला जा रहा था कि भाई आज रवीश जी से मिल लेते हैं। तो ये सब लोग वहाँ चालीस पचास लोग इंतज़ार कर रहे थे पार्किंग में। तो बताते हैं कि रवीश कुमार आए, वो <laughs> शीशा ऊपर किया गाड़ी का, उन्होंने सर एक मिनट रुके तो सही, सर एक मिनट रुके रहे, वो लड़के चिल्लाते रह गए, रवीश कुमार शीशा ऊपर चढ़ा के गाड़ी में निकल गए।
वाह, वो तो सर सर्वहारा वर्ग के योद्धा हैं वो तो।
<laughs> हाँ, तो मैं ये तो कह रहा हूँ कि इन इनकी ये बातें मीडिया के माध्यम से सामने नहीं आती। ये मेरा कोई मेरे, मेरा बताया हुआ अनुभव नहीं है, मैंने सुशांत सिन्हा को कहीं बोलते हुए सुना, तो सुशांत सिन्हा ने उसमें बताया है ये सब कुछ कि रवीश कुमार को ये कहते हैं कि ये मसीहा हैं, फलाना है, तो अपने चैनल में जहाँ ये काम कर रहे थे वहाँ तो इन्होंने मसीहा वाला कोई काम नहीं किया। तो सब ये है स्थिति दिल्ली की, और नेशनल मीडिया की स्थिति जो है वो खुद ही जितने भी ये लोग हैं जो आज क्रांतिकारी बने हुए हैं, और सबसे मेन चीज़ मुझे तो इनकी ये लगती है कि साहब सवाल पूछना चाहते हैं ये कि मोदी जी किसी सवाल का जवाब नहीं देते, इस ये इन्हें सबसे बड़ी शिकायत रहती है। लेकिन मेरा ये मानना है कि इन लोगों ने कभी, जो लोग इनके साथ काम कर रहे हैं उनके कभी किसी सवाल सुने हैं या नहीं, ये भी तो एक बहुत बड़ा मुद्दा है। नौकरियां छूट रही हैं लोगों की, आप उनकी बात नहीं सुन रहे हो, छटनी कर दे रहे हो, नौकरी से निकाल दे रहे हो लोगों को, सड़क पे आ जाते हैं लोग।
ये आपके कुछ क्रांतिकारी जो अपने आप को कई बार जो है वो राष्ट्रवादी भी अपने आप को प्रोजेक्ट करते रहे, rajat sharma जैसे लोग, इनके साथ आपका क्या अनुभव है?
rajat sharma से पर्सनल अनुभव कुछ नहीं है, लेकिन दिल्ली पत्रकारिता में नवभारत टाइम्स में और एक दो संस्थानों में मेरे कुछ मित्र रहे, वो स्पोर्ट्स की कवरेज दिल्ली में देखते थे। मैं तो लेट आया, वो मेरे से पहले से दिल्ली में थे यहाँ काफ़ी समय से। तो उन्होंने बताया था कि rajat sharma के बारे में तो अब तो सर्व सबको पता लग चुका है कि rajat sharma की स्थिति गवर्नमेंट में तो ख़राब है, बहुत ज़्यादा है। और अरुण जेटली और rajat sharma साथ साथ डीयू में रहे। अरुण जेटली छात्र नेता थे, डीयू के प्रेसिडेंट भी शायद रहे हैं उस समय सेवेंटीज़ वगैरह में, लेट सेवेंटीज़ में। और rajat sharma की दोस्ती थी उनसे। rajat sharma ने दरअसल क्या है कि rajat sharma के बारे में जो मेरा अपना आकलन है संजय जी, rajat sharma ने उस दौर में जब 2004 से और 2014 तक ये जो यूपीए वन और यूपीए टू का जो पीरियड रहा, उस समय बीजेपी का बड़ा खुल के साथ दिया, जो मेरा मानना है। और अरुण जेटली का खासतौर से इसमें बड़ा योगदान था। अरुण जेटली का मानना था कि भाई कोई मंच आपके पास ऐसा होना चाहिए जो आपकी सपोर्ट में बोले, क्योंकि यहाँ तो सब कब्जा इन्हीं का था। इवन उस समय तो जी न्यूज़ वगैरह ये भी जो है एक तरीके से थोड़ा सा प्रो कांग्रेसी शुरू शुरू में रहे। आज की तारीख में तो लोग कहते हैं कि सुभाष चंद्रा राज्यसभा से चले गए, सब हो गए, लेकिन शुरू में इनका कुछ नहीं था, सब लोग सरकार के करीबी लोगों में थे उस समय। लेकिन rajat sharma ने, जिसे कहते हैं ना कि हमारे देसी भाषा में कि अड़ के साथ दिया, बीजेपी का अड़ के साथ दिया अरुण जेटली की वजह से। लेकिन अरुण जेटली के निधन के बाद rajat sharma की भी स्थिति बड़ी वीक हुई है। और अब तो दिल्ली की मीडिया में तो ये प्रचलित है, मैं तो अक्सर अपने वीडियोस में कहता भी हूँ कि ये छद्म वामपंथी हैं rajat sharma, और इन्होंने अरविंद केजरीवाल से मेरा मानना है कि बढ़िया सेटिंग की हुई है। अरविंद केजरीवाल को खूब बड़ा चढ़ा के इनके चैनल पे दिखाया जाता है। अरविंद केजरीवाल ने तो दिल्ली में वैसे ही सारे मीडिया हाउसेस पे अपना अप्रत्यक्ष कब्जा कर ही रखा है कि आप मेरे खिलाफ खबर अगर कुछ भी छापोगे, हमारे प्रति कोई निगेटिव खबर होगी, उसको हम ऐड नहीं देंगे, सरकारी ऐड। ये तो अब थोड़ा सा पिछले कुछ समय से जब सुप्रीम कोर्ट ने डंडा किया कि आपको जो है ऐड छपवाने के लिए पैसा है, लेकिन वो जो रैपिड ट्रेन बन रही है <laughs> मेरठ वाली, उसके लिए आपके पास पैसा नहीं है।
उसको, उसको देने के लिए पैसा नहीं है
तो अब थोड़ा सा ये लोग संभले हैं कि इस फ्रंट पे भी हमें चेक किया जा रहा है, पकड़ा जा सकता है। मेरा मानना है कि आप क्रिकेट की बैकग्राउंड रही है आपकी, आप आरसीए से भी जुड़े रहे हो, राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन से। rajat sharma का एक बड़ा दिलचस्प किस्सा मेरे एक पत्रकार साथी ने बताया। अभी विराट कोहली का और इनका झगड़ा हुआ था गौतम गंभीर गौतम गंभीर वाला, वो लखनऊ में जब गौतम गंभीर थे पिछले सीजन में, तो उसमें जब बहसबाजी हुई उसके बाद तो rajat sharma ने कुछ ट्वीट किए।
गौतम गंभीर का।
उसी समय से ये चीज़ें सामने आई। rajat sharma ने कुछ ट्वीट किए कि आज विराट कोहली ने सेंचुरी बना दी है, किसी ना किसी किसी का दिल जल रहा होगा आज। तो मैंने, मेरे पत्रकार साथी हैं वो बड़ी लंबी स्पोर्ट्स जर्नलिज्म कर चुके दिल्ली में, मैंने उन्हें फ़ोन घुमाया, मैंने कहा यार मैं वीडियो बनाऊंगा इस मुद्दे पे, ये क्या मसला है, ये rajat sharma किसके बारे में कह रहा है? उन्होंने कहा गौतम गंभीर के बारे में कह रहा है।
क्यों गौतम गंभीर के बारे में क्यों कह रहा है कि गौतम गंभीर जो है रणजी ट्रॉफी कैप्टन थे दिल्ली के, और rajat sharma प्रेसिडेंट बन गए थे क्रिकेट एसोसिएशन के दिल्ली के, और अरुण जेटली की वजह से ही मेहरबानी से बने थे। अब उसमें
तो गौतम गंभीर भी तो अरुण जेटली की मेहरबानी से कैप्टन बना था।
अरुण जेटली की मेहरबानी से, अरुण जेटली के क्या कहते हैं वो तो जिसे कहते हैं वो एमपी की वजह से, वो एमपी उन्हें कह दिया था अरुण जेटली ने कि आप आओ मैं टिकट दिलवाऊंगा आपको।
वो तो एमपी भी अरुण जेटली की मेहरबानी से ही बना।
वो बिल्कुल कंफर्म होने के बाद ही गौतम गंभीर ने सब वो आ, क्या कहते हैं कि इस्तीफ़ा वगैरह जो छोड़ी थी और रिटायरमेंट की जो बातें हुई थी उसके बाद ही हुई, वो सब डील फाइनल हो चुकी थी।
हम्म।
लेकिन ये जो शिफ्ट जिस तरह से किया है rajat sharma ने, उसकी बात मैं बता रहा हूँ। ये प्रेसिडेंट बने, गौतम गंभीर रणजी ट्रॉफी के कैप्टन थे दिल्ली के, तो यहाँ फिरोज शाह कोटला जिसे अब अरुण जेटली ग्राउंड कहने लगे हैं, उसमें वो टीम मीटिंग ले रहे थे अपनी। rajat sharma ने सोचा कि यार मैं तो प्रेसिडेंट हूँ, जाता हूँ आज देखता हूँ कि दिल्ली की टीम की तैयारी कैसी चल रही है। तो बताते हैं कि ये ऐसे ही रूम में बैठे हुए थे, अंदर टीम मीटिंग चल रही थी, rajat sharma धड़धड़ाते हुए अंदर घुस गए गेट खोल के। गौतम गंभीर ने कहा कि यहाँ टीम मीटिंग हो रही है, बाहर जाइए, मैं आपको बाद में बताऊंगा। बताते हैं कि लिटरली जो है से rajat sharma को डांट दिया गौतम गंभीर ने और ये बाहर आ गए। उसके बाद से इनका जो रुख है वो काफ़ी चेंज हुआ और rajat sharma ने डीमोनेटाइजेशन, क्योंकि मैंने वो पूरा दौर डीमोनेटाइजेशन का मैंने दिल्ली में देखा है, उस समय इन्होंने बहुत निगेटिव खबरें चलाई नोटबंदी के समय में। इनकी टीम सुबह ही सुबह निकल जा,
वैसे वैसे रजत शर्मा ओरिजिनली तो सांप बिच्छू वाले थे।
हाँ वो सांप बिच्छू वाले थे, लेकिन क्या है कि
और उनके साथ में ये <clears throat> ये विनोद कापड़ी
विनोद कापड़ी तो सांप बिच्छुओं का जनक है।
सरदार थे।
हाँ ये तो जनक है, इसी इसी ने तो ये सब चीज़ें चलाई थी।
<laughs>
और ये अजीत अंजुम भी इसी इसी ग्रुप में थे उस समय, ये भी निगेटिव।
सांप बिच्छू वाले, सांप बिच्छू पत्रकारिता।
हाँ ये ये सब उसी टीम, सब ये सब उसी टीम का, उसी उसी इरा में, उसी दौर में ये सब लोग साथ काम कर रहे थे।
हम्म।
तो rajat sharma ने बड़ी निगेटिव खबरें उस समय चलाई नोटबंदी को लेकर। उन्होंने rajat sharma ने जो है वो सुबह ही सुबह अपनी टीम भेज देते थे कि आओ जाओ देख के आओ कनॉट प्लेस का फलां एटीएम है, वहाँ क्या है, और आसपास के दिल्ली के जितने भी एटीएम हैं कितनी लाइन लगी हुई है नोट निकालने वालों की, उनके व्यूज़ लाओ। तो उसमें लिटरली पार्लियामेंट में शायद बात कही थी ये अरुण जेटली ने, उसमें फाइनेंस मिनिस्टर थे और rajat sharma से दोस्ती उनकी सब जग जाहिर है। तो अरुण जेटली ने पार्लियामेंट में कहा कि मैं मैंने नाम नहीं लिया, लेकिन उन्होंने, अरुण जेटली थोड़ा सा अलग स्तर के व्यक्ति थे, उन्होंने ये कहा कि भाई ये एक मे, मेरे परिचित हैं चैनल वाले, वो सुबह से रोज़ाना दिखा रहे हैं। मैंने तो सोचा यार वास्तव में लोग इतने परेशान हैं कि फिर मैं गाड़ी लेके घूमा कनॉट प्लेस और आसपास लोधी रोड इधर के जो सारे इलाके हैं, मैंने देखा कि ठीक है लोग एटीएम की में लाइन लगे, लेकिन ऐसी भी स्थिति नहीं है। फिर मैंने उस चैनल वालों को फ़ोन करा कि भाई इतना भी बढ़ा चढ़ा के चीज़ों को मत दिखाओ, इतनी भी खराब स्थिति नहीं है जैसा आप दिखाने की कोशिश कर रहे हो। तो मेरा मेरे ध्यान है, मैंने उस समय एक वीडियो बनाया था और मेरे मुंह से ये निकल गया कि मुझे शायद लगता है कि अरुण जेटली ने नोटबंदी से पहले शरद rajat sharma को नहीं बताया, इनके भी कुछ <laughs> इनके पास भी जो है वो
एक्सक्लूसिव नहीं थी उनके पास, एक्सक्लूसिव नहीं थी उनको।
एक्सक्लूसिव भी नहीं थी। और फिर दूसरी वो मायावती वाली पीड़ा ये जो हमारे पास रखा हुआ था उससे उसे किससे बदलवाएं।
<laughs>
<laughs> अगर हमें पहले कम से कम यार हमारे दोस्त हैं, हमें तो पहले बता देते कि भैया इसको कहाँ बदलवाएं। तो वो एक व्यंग में, एक सटायर वे में मैंने कहा था, और लोगों ने बड़ा पसंद किया उसे कि साहब इस तरह की बात हुई उसमें। तो मुझे लगता है कि ये खटपट नोटबंदी के बाद से बीजेपी के साथ इनकी शुरू हुई, और अरुण जेटली के निधन के बाद से तो अब बीजेपी में कोई इन्हें पूछता नहीं है, कोई इनकी से नहीं रही। बहुत बिल्कुल इंडिया टीवी जो है एक तरफ चला गया। और देखिए इसका सबसे बड़ा प्रमाण कब मिला, ये जो चौदह वाली लिस्ट आई जिस जिसमें ये बैन किए गए ये सब लोग इंडिया अलायंस वाले, उसमें rajat sharma का नाम नहीं था। रजत शर्मा rajat sharma के चैनल का किसी के एंकर का शायद किसी का नाम था, लेकिन rajat sharma का उसमें कोई नाम नहीं था।
हाँ,
तो उस उस मेरी उस बात की पुष्टि यहाँ से हो जाती है कि rajat sharma की जो पटरी है अब वो एनडीए सरकार में मोदी के साथ अब rajat sharma की पटरी भी बैठ रही है।
नहीं उनके आप अगर आप एटीट्यूड भी देखें, आप देखिए दो तीन rajat sharma के जो वाक़ये मुझको याद आते हैं कि rajat sharma बड़ा मजाक उड़ाते हैं धार्मिक प्रवृत्तियों का, या जैसे यदि आप इस्लाम की आलोचना करें तो rajat sharma उसके सामने खड़े मिलते हैं।
हम्म
एक इनका बड़ा प्रसिद्ध, मैं कहूँगा प्रसिद्ध या कहूँगा नटोरियस एक इनका एक वो था, जिसमें ये और ज़फ़र सरेश वाला और मेरे ख़्याल से ये नकवी मुख्तार, जिसको बाद में हटा दिया गया, इनका एक साथ साथ में एक बड़ा डायलॉग है जिसमें ये बड़ा हाँ, हंसते हैं हिंदुत्व के ऊपर और मजाक बनाते हैं, उस तरह की बातें करते हैं।
हम्म हम्म
एक और मैं आपको बताऊं, इनका जो है वो इन्होंने एक्स मुस्लिम्स को इनवाइट किया था
अच्छा।
और वो शो बहुत हिट हुआ, उसको इन्होंने हटा दिया। क्यों? क्योंकि कुछ भाईजान लोगों का रोया जो था वो दुख गया था, क्योंकि भाईजान लोग तो सच से परहेज रखते हैं ना, कोई भी सत्य बात कर दी जाए तो फिर उससे उनको बहुत कष्ट हो जाता है।
हाँ। हम्म हम्म
फिर इसी तरह से बागेश्वर धाम महाराज के साथ इन्होंने एक तरह से बदतमीज़ी की थी, उनको बुला के, उनको बुला के जिस प्रकार के बिल्कुल आपकी अदालत में जिस प्रकार के प्रश्न पूछे थे, वो चुभते हुए क्या अपमानित करने वाले प्रश्न थे, उस तरह से इन्होंने बात की थी।
हाँ। हम्म आपकी अदालत में। हम्म हम्म हम्म
और वो तो मैं कहूँगा कि उस संत की सौम्यता थी कि मेरे जैसा कोई होता तो इनको खैर अब सुना भी देते तो ये एडिट कर देते, क्योंकि वो तो आ, वो आप ऐसा मंच है जो लाइव हो तो बात अलग होती।
हाँ। एडिट कर दे तो कोई मतलब नहीं था उस मंच पे इस तरह से बोलने का। हम्म सही बात है।
तो इस तरह के जो इनके जो है ना, ये मुझे कुछ हताशा सी इनमें दिखती है। हालांकि इनकी खुद की सैलरी बताते हैं, कोई बीस पच्चीस करोड़ रुपए जो है वो सैलरी उठाते हैं वो अपने अपने ही।
अरुण अरुण जेटली ने rajat sharma की बहुत हेल्प की संजय जी। और आप ये समझिए कि मोदी का जो पहले वाला कार्यकाल है उस दौरान rajat sharma ने ग्रेटर नोएडा में आप जाएंगे तो एक एक्वा लाइन चलती है मेट्रो की, जो यूपी गवर्नमेंट की है। एक्वा लाइन है इधर नॉलेज पार्क वगैरह जहाँ ये यूनिवर्सिटीज़ वगैरह हैं इधर चलती है वो, और केवल वो यूपी यूपी में ग्रेटर नोएडा ग्रेटर नोएडा में चलती है। वो ब्लू लाइन से कनेक्टेड होती है दिल्ली दिल्ली मेट्रो की, लेकिन उसमें एग्जिट करके आपको जाना पड़ता है। तो उसी में एक इंडिया टीवी का रेलवे स्टेशन है मेट्रो का अलग से, और आप समझिए कि जब वहाँ पे आप उतरेंगे तो इंडिया टीवी का दिखेगा, और इंडिया टीवी की एक बहुत शानदार बिल्डिंग आपको कई मंजिला ऊंची वहाँ दिखेगी। और मीडिया हाउसेज में कुछ लोगों का ये कहना है कि इलेक्ट्रॉनिक चैनल्स में शायद इंडिया टुडे और अगर टाइम्स नाउ को छोड़ दें उसके बाद सबसे शानदार बिल्डिंग है। अब कोई rajat sharma का चैनल इतना बड़ा तो तुर्रम खान था नहीं कि इतना बड़ा भयंकर रेवेन्यू कमा रहा था वो कि उनके पास इतना वो आ गया, लेकिन सपोर्ट थी अरुण जेटली की और उसी की वजह से ये सब संभव भी हुआ। अभी जैसे आप बता रहे थे कि धीरेन्द्र शास्त्री के साथ जो है जिस तरीके से इन्होंने कहा अपनी आपकी अदालत में, पुण्य प्रसून वाजपेयी का भी तो यही यही लफड़ा हुआ था। उन्होंने रामदेव की बेइज्जती की थी अपने कार्यक्रम में, वो सीधी बात वाला एक कार्यक्रम उनका हुआ करता था, वो उसमें अंधेरे से वो उसमें बैठ के वो करते हैं जो, उसमें हुआ था मामला। उसमें हुआ ये था कि इन्होंने अप्रत्यक्ष रूप से पुण्य प्रसून ने जो है इनकी रामदेव की तुलना ये राम रहीम से कर दी कि भाई आजकल के जो बाबा ऐसे होते हैं वो यू एस यू वी में घूमते हैं और इतने ऐशो आराम की लाइफ जीते हैं और तरह तरह के उनके स्कैंडल हैं। तो शो शो
तो पुण्य प्रसून पुण्य प्रसून वाजपेयी जैसा कहते हुए ऐसा अच्छा लगता है? उसके खुद के कितने वो वो खुद किसमें घूमता है, वो खुद कितने बड़े फ्रॉड करता है।
हाँ और क्या, तो
भगत सिंह बड़े बड़े क्रांतिकारी वाला उसका जो निकला था वो <laughs> बहुत क्रांतिकारी।
उसे उस उस वाले इंसिडेंट के बाद ही तो इनकी नौकरी आज तक से गई, क्योंकि आज की तारीख में पतंजलि में आप सिर्फ ये नहीं सोच सकते कि भाई रामदेव की सोच क्या है। रामदेव प्रो बीजेपी रहे शुरू में, अब तो खैर अब थोड़ा सा उनका भी शिफ्ट हो गया है, और मोदी को उन्होंने खुल के सपोर्ट किया था कि जब मोदी जी का नाम प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट के लिए चला था। लेकिन मीडिया इंडस्ट्री में संजय जी, पतंजलि आज की बड़े में आज की तारीख में सबसे बड़ा एडवर्टाइजर है। इवन एनडीटीवी में भी जब ये रवीश वगैरह थे उस समय भी जो इनकी हेडलाइंस वगैरह होती थी वो पतंजलि जो इनकी फार्मेसी है उसके द्वारा स्पॉन्सर्ड होती थी। इंडिया टीवी में rajat sharma के चैनल में तो लगातार उनका स्पॉन्सरशिप चलती है। आप देखिए उनका शो आता है सुबह के समय भी वो योगा लाइव दिखाते हैं, रात को भी, शाम को भी दिखाते हैं, ये सब चलता है इनका। तो उस उनसे नाराज़ हो गए थे वो, तो अब धीरेन्द्र शास्त्री के बारे में आपने कहा कि वो सौम्य और थोड़ा दूसरे तरीके के थे, लेकिन रामदेव ने मिड शो में ये कह दिया कि मेरे पास महिंद्रा की स्कॉर्पियो है दस साल पुरानी, काले रंग की बाहर खड़ी हुई है, आप जाके देख लो, और इंडियन मेड है, मैं कोई विदेशी गाड़ी में या बी एम डब्ल्यू में, मर्सिडीज में नहीं चलने वाला हूँ। आपने मेरी तुलना जिन बाबाओं से की है, मैं उन बाबाओं जैसा नहीं हूँ। उसी के बाद इनकी नौकरी गई थी। फिर ये एबीपी में चले गए थे।
हम्म।
एबीपी में गए तो वहाँ इन्हें नौ बजे का शो दे दिया गया। <clears throat> अब वहाँ पे तो ये एक एक तरफा इनका एंटी मोदी एजेंडा इन्होंने चलाना शुरू कर दिया। अब एबीपी वाले जो हैं वो अजब करेक्टर के लोग हैं। <laughs> आपको मैंने पहले भी बताया है, हमारी बात हुई है कि ये जब कलकत्ता में होते हैं तो ये ममता के साथ खड़े हो जाते हैं, वामपंथियों के साथ खड़े हो जाते हैं, लेकिन दिल्ली में जो यहाँ रहते हैं तो पूरा मोदी जी के साथ अपना रैपर वो बढ़िया बना कर रखते हैं, तालमेल बना कर रखते हैं, तो वहाँ से इन्हें इस तरह से लतिया दिया गया।
हाँ। हाँ।
ये राजनीतिक और इनका जो गठजोड़ है वो समय समय पर इन लोगों का करवट लेता रहता है। जहाँ तक एडजस्टमेंट करने की कोशिश है इन लोगों ने किया, देखिए एडजस्टमेंट करने का इन पंचमक्कारों में सबसे बड़ा प्रमाण राजदीप सरदेसाई। राजदीप सरदेसाई ने कितने झूठे ट्वीट किए हैं, कितना उनके ऊपर डिफेमेटरी वो हुए हैं, केस राजद्रोह का एक बार दर्ज हो गया था, आपको याद होगा वो ट्रैक्टर पलट गया था, वो कितनी गालियाँ खाई हैं इन लोग वो।
<laughs> कि, कितनी गालियाँ खाई हैं। <laughs> तरह तरह के लोगों से बेइज्जती करवाने में नंबर एक।
हाँ ले <laughs> जी। तो इस तरह के लोग जो एडजस्ट करते रहे वो अभी भी चल रहे हैं। और जैसे कि आपने कहा कि वो अरुण पुरी जो है वो बैलेंस करके चलते हैं, कि उस तरह के भी लोग रखते हैं, उस तरह के भी लोग रखते हैं। राजदीप सरदेसाई सीनियर जर्नलिस्ट थे, जब अंबानी ने टेक ओवर किया नेटवर्क 18, ये सब आईबीएन वगैरह, उस समय ये और आशुतोष भागे थे। अब आशुतोष कहीं और एडजस्ट हुआ नहीं, आशुतोष ने
आशुतोष जो है तो बहुत अच्छा चल रहा था और वो खुद वो खुद छोड़ के भागा था वो नेता बनने के लिए।
हाँ, आशुतोष का तो जो है उस समय अच्छा खासा था और हिंदी वाले की उस समय पोजीशन बहुत अच्छी थी आईबीएन की।
हाँ तो वही हिंदी का वो चीफ एडिटर था वहाँ पे।
हाँ, चीफ चीफ एडिटर था, जिस जिस पोजीशन पे राजदीप इंग्लिश वाले में थे उसी में आशुतोष हिंदी वाले में हुआ करता।
आशुतोष को हटाया नहीं था, ये तो खुद भागा था।
हाँ, ये खुद भागा था, राजदीप सरदेसाई भी खुद ही भागा था। इन्हें ये लगा कि वो जैसे अडानी ने एनडीटीवी को टेक ओवर किया,
नहीं, लेकिन आशुतोष तो आम आदमी पार्टी में बड़ा पद लेने के लिए भागा था।
उन उसकी बात हो चुकी थी ना पहले ही। उस समय आपको याद होगा, ये आपने अच्छा याद दिलाया, उस समय आपको याद होगा।
और ये आप ये देखिए कि ये स्वच्छ और स्वतंत्र पत्रकारिता की बात करते हैं, इन्होंने पूरी सौदेबाजी की, इन्होंने पूरी तरह से आम आदमी पार्टी को चुनाव में सपोर्ट करके, और जैसे ही आम आदमी पार्टी जीती वैसे ही पत्रकारिता छोड़ के नेता बनने के लिए चले गए।
हाँ,
ये अलग बात है कि बाद में लात पड़ी।
बिल्कुल लात पड़ी। राजदीप सरदेसाई को बताते हैं कि दो चीज़ें ऑफर थी आम आदमी पार्टी की तरफ से। गोवा में सीएम कैंडिडेट के बारे में इनकी बात हुई थी, क्योंकि ये मुंबई के रहने वाले हैं, वहाँ के हैं, वो इनके बारे में बताया जाता है कि इन्हें ऑफ़र की गई थी। लेकिन इन लोगों का था, राजदीप सरदेसाई की इच्छा बताते हैं मीडिया इंडस्ट्री में <laughs> लोग कि साहब इनकी इच्छा ये है कि राज्यसभा वगैरह मिलती। अब राज्यसभा तो अरविंद केजरीवाल ने अपने लोगों को नहीं दी, इन बाहर से आए हुए लोगों को क्या देते हैं, वो तो बेची है।
तो वो तो बेची है उसने,
अभी उसमें फिर आ रहा है, वो जनवरी में ख़त्म हो रही है। वो तीनों जो दिल्ली वाले राज्यसभा के मेंबर हैं इनके, अभी जनवरी में चुनाव होना है उनका, अभी देखिएगा क्या खेल होगा उसमें। उस समय उन्होंने जब कुमार विश्वास और ऐसे ऐसे लोगों को, जो योगेंद्र यादव जो शुरू से उनके साथ थे, उन लोगों को नहीं दी, किरण बेदी ऐसे लोगों को जब नहीं पूछा केजरीवाल ने, तो राजदीप किस खेत की मूली है। लेकिन आशुतोष भावनाओं में बह गया। एक तो लोकसभा चुनाव लड़ने चला गया। राजदीप सरदेसाई में इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो लोकसभा चुनाव लड़े, वो उस तरह का कैलिबर उसका था नहीं। आशुतोष ने कहा कि कोई बात नहीं, चांदनी चौक से डॉक्टर हर्षवर्धन के सामने लड़ गया और हारा। और लेकिन आशुतोष ने, आशुतोष को अब स्थिति वो उसकी ऐसी हो गई थी कि अब उसे कोई संस्थान तो नौकरी देगा नहीं, तो उसके पास जो है डिजिटल प्लेटफॉर्म पे, यूट्यूब पे, वेबसाइट पे, इस पे आने के अलावा कोई दूसरा विकल्प बचा ही नहीं था।
बुरी तरह से हारा।
तो ये मजबूरी में आया वो।
उसको हम असत्य हिंदी कहते हैं क्योंकि उसमें सत्य बोलते ही नहीं है बिल्कुल।
बिल्कुल वो तो
और आप ये देखिए कि मैं कई सारे चुनाव जो है, क्योंकि मैं स्वयं चुनाव विश्लेषण करता हूँ, तो मैं सत्य हिंदी ज़रूर देखता हूँ कि भाई इनका क्या विश्लेषण चल रहा है,
हम्म। बिल्कुल। <laughs>
और इनके विश्लेषण में कहीं दूर दूर तक सत्यता नहीं होती।
हाँ।
मुझे अभी भी याद है, उत्तर प्रदेश के चुनाव लड़ रहे चल रहे थे, तो सात या आठ चरण में, सात चरण में थे शायद, तो छः चरणों तक इन्होंने समाजवादी पार्टी को जीता हुआ बताया और सातवें चरण के बाद ये कह दिया कि स्थिति अस्पष्ट है।
<laughs> सातवें चरण क्या, यूपी में तो मुझे लगता है कि तीसरे चरण के बाद ही काफी स्थिति स्पष्ट हो गई थी। जब ये चुनाव लखनऊ से आगे पहुंचा उस समय तक क्लियर हो चुका था कि डेढ़ सौ सीट तो यहीं बन गई हैं। तो ये उस उस समय इन्हें अस्पष्ट होना शुरू हुआ। इनकी आप ये समझिए कि ग्राउंड रियलिटी से ये लोग कितना दूर हैं कि वो एक शो करती हैं, इसमें नीलू व्यास करके एक पत्रकार हैं, वो चार बजे डिबेट होती है, उसमें चार सब लोग आ जाते हैं। उसमें पहले कुछ बीजेपी वाले आते थे, लेकिन वो बीजेपी वाले जब बोलते थे उन्हें वो बोलने नहीं देती थी। एक लखनऊ के बीजेपी के प्रवक्ता हैं अश्वनी शाही, वो अक्सर इनके चैनल पे आते थे, लेकिन जैसे ही वो बोलते थे तो उसे वो टोकने लगती थी, बाकी को वो फ्रीली सात आठ मिनट बोलने देती थी। तो उस वो भी हाल ही में मध्य प्रदेश के चुनाव के बारे में उसने ये कहा कि मैं तो खुद मध्य प्रदेश में गई, मुझे ये अंडर करंट, ये जो वेव है <laughs> बीजेपी की, मुझे समझ में नहीं आ रहा। मैं खुद आश्चर्यचकित हूँ कि मैंने क्यों नहीं इसको सेंस किया। तो मैंने तो उसे फिर ट्वीट भी किया था, मैंने कहा कि आप जो है जहाँ जाते हैं, जिन लोगों के बीच में आप उठते बैठते हैं, वो उसी तरह की विचारधारा के लोग हैं, तो आपको पता ही नहीं लगेगा, हवा हवाई हो जाती हैं सारी की सारी चीज़ें। तो वो तो आपने सही कहा, असत्य हिंदी है, लेकिन असत्य हिंदी में जब आप कह रहे हैं कि आप भी उन्हें देखते हैं कि वो क्या कह रहे हैं, उसमें क्या होता है कि उसमें हमें आइडिया मिलना बड़ा आसान हो जाता है। जो वो बोल रहे हैं आप उसका उलट बना दो वीडियो। <laughs> जो जो तथ्य वो बता रहे हैं उसमें आप उसका उल्टा जो है कंटेंट बना दो, वो सारा का सारा एकदम सही आपका सटीक निकलेगा जो वो कह रहे हैं। अभी आप आप देखो उस पर क्या नैरेटिव बनाया जा रहा है। उस पर नैरेटिव ये बनाया जा रहा है कि एक तो इन्होंने वो पकड़ लिया है कि जो तीन राज्यों के चुनाव 2003 में हारे गए थे, उसके बाद 2004 में अटल जी की सरकार चली गई थी।
हम्म।
एक तो उस पर ये फिक्स हो गए हैं, बिल्कुल पूरी तरह से उस पर फिक्स है।
और दूसरा ये भी बना रखा है कि भाई देखिए 2018 में भाजपा तीनों में हारी थी तो बाद में चुनाव जीत गई थी
हम्म, बाद में चुनाव जीत गई थी, ये भी।
2019 का, तो इसलिए चूंकि कांग्रेस हारी है वो कांग्रेस जीत जाएगी, मतलब इनका अब वास्तविकता से कोई दूर दूर तक भी वास्ता नहीं है, इसका मतलब ये है।
हाँ हाँ, दूर दूर से कोई वास्ता नहीं है इसमें। मैं बल्कि मुझे तो समझ में नहीं आता कि किस तरह से इतना फ्रीली बोलते हैं वो। एक इसमें हिंदुस्तान टाइम्स के संपादक हैं, याद नाम मैं उनका लेना नहीं चाहूँगा, समझ जाएंगे सब लोग। वो अक्सर इनके चैनल पे आते रहते हैं, बिल्कुल एकदम किसे कहते हैं ना, एकदम धुर कांग्रेसी हैं पक्के। और वो रोज़ाना बैठ के वो इस तरह की चीज़ें कहते हैं, और जो भी अगर थोड़ा सा ये बात बताने की कोशिश करते हैं या प्रो मोदी कुछ इस तरह का नैरेटिव देने की कोशिश करते हैं, तो उसका वो तुरंत काउंटर अटैक करते हैं। और उनका ये मानना है कि मैं ये ऐसा तो संभव है ही नहीं और कांग्रेस बाउंस बैक करेगी और ये सब जो है ये इसका 2024 से कोई लेना देना नहीं है। जो तीन स्टेट्स अभी ये हुए हैं उससे कुछ है ही नहीं उनका, वो अड़े हुए हैं उस पर। तो मैं मैं अक्सर ये सोचता हूँ संजय जी कि ये इतनी सीनियर पोस्ट पे बैठे हैं लोग, जो जूनियर पत्रकार है, एक छोटा सब एडिटर जो काम करता है, वो सब चीज़ों को समझ पा रहा है, ये नहीं समझ पा रहे हैं, या फिर उन्हें ऐसा ही बोलने के लिए कुछ अतिरिक्त लाभ कहीं से मिलता है कि आपको इस तरह का नैरेटिव बना के रखना है, इस तरह की सोच है उनकी।
अच्छा, ये न्यूज़ क्लिक के साथ जो हुआ, जो इनका सारा पूरा इन्वॉल्वमेंट निकला, और अभिसार शर्मा न्यूज़ क्लिक में भी काम करता है, ख़ुद का भी चैनल चलाता है,
हाँ।
और बल्कि लगातार ये देखें आप कि अभिसार शर्मा का खुद का चैनल जो है वो न्यूज़ क्लिक से बेटर चलता है।
हाँ, बढ़िया चलता है। न्यूज़ क्लिक तो कोई देखता नहीं है।
तो न्यूज़, ये जो न्यूज़ क्लिक में जो पूरा का पूरा जो चाइनीज़ पैसे का जो इन्वॉल्वमेंट पाया गया, तो ये कम से कम मुझे तो आश्चर्य नहीं हुआ, क्योंकि मुझे कई बार लगता है कि ये पूरा का पूरा जो लेफ्टिस्ट इकोसिस्टम है, ये अपनी किसी प्रतिबद्धता या अपने किसी सैद्धांतिक विश्वास के ऊपर न चल के अब केवल और केवल पैसे के ऊपर चल रहा है।
हम्म हम्म
वो लोग जो थे, जो आपके सेवेंटीज़, एटीज़, नाइन्टीज़ वाले, जो बिल्कुल धुर वामपंथी जिनको बोलते हैं, जो वाकई जो वामपंथी सिद्धांतों में विश्वास रखते थे, अब ये केवल आवरण रह गया है।
हम्म। हाँ, ये आवरण ही है, बिल्कुल कुछ नहीं बचा है, हकीकत बात है, सही कह रहे हैं आप। और न्यूज़ क्लिक वाला का तो उसके बाद, न्यूज़ क्लिक वाले मामले के बाद तो मेरे एक पत्रकार साथियों से मेरी बात हो रही थी। अब मुझे तो ये भी नहीं पता कि न्यूज़ क्लिक अभी चल भी रही है या बंद हो चुकी है, क्योंकि उसका ऑफिस वगैरह तो सील कर दिया था यहाँ पे, और अब अपने घर से कोई कुछ लोग बता रहे हैं कि उस पर खबरें वबरें डाल रहे थे, बाकी तो न्यूज़ क्लिक का भी फ़िलहाल कुछ है नहीं। और न्यूज़ क्लिक के बंद होने से इन लोगों को बड़ा फ़ायदा हुआ, ये जो द वायर वाले हैं और द प्रिंट वाले, अपने वो जो बिना बालों <laughs> वाले जो आप जिनके बारे में कहा करते हैं, <laughs> तो इन लोगों को फ़ायदा हो गया क्योंकि ये सब इन्हीं के ही राइवल थे। दिक्कत तो सही मायनों में इनकी व्यूवरशिप पे उसका फ़र्क पड़ रहा था, ये था सारा सारा खेल इनका। देखिए, आपने अभी एक वो बात बताई थी उसकी अभिसार की कि उसका अपना चैनल बढ़िया चलता है। राजदीप सरदेसाई का भी यूट्यूब चैनल है, आपने देखा होगा।
हाँ हाँ।
राजदीप सरदेसाई के बड़े मुश्किल से एक लाख सब्सक्राइबर हुए हैं,
उसमें तो पाँच मिनट की वीडियो डालता है उसके ऊपर वो।
पाँच मिनट की वीडियो चलता है। और मुझे ये समझ में नहीं आया कि अरुण पुरी ने इस तरह की परमिशन कैसे दी है, क्योंकि आज तक में काम करने वाले मेरे कई साथी हैं, उन्होंने किसी ने भी यूट्यूब चैनल बनाने की अपनी इस तरह की चेष्टा की, नौकरी से निकाल दिया गया कि आप अपना कुछ नहीं कर सकते हैं। राजदीप सरदेसाई पता नहीं कैसे उसने <laughs> अरुण पुरी पे क्या जादू किया हुआ है कि वो प्राइम टाइम शो भी करता है नौ बजे वाला और अपना यूट्यूब भी चलाता है। लेकिन राजदीप सरदेसाई की वजह से इंडिया टीवी, इंडिया टुडे को कितनी व्यूवरशिप मिल रही है, इसका प्रमाण उनका चैनल है। <laughs> अगर राजदीप सरदेसाई की वजह से वहाँ आए होते दर्शक, वो जो व्यूअर हैं वहाँ पे आए होते, तो राजदीप सरदेसाई का यूट्यूब चैनल भी तो ग्रो करना चाहिए था ना। आप मैं इतनी धीमी सुस्त उसकी स्पीड है, कोई कोई वीडियो एक आध लाख मुश्किल से चला होगा आज तक।
हम्म।
और अभी उन्होंने ये तीन राज्यों के जो चुनाव हुए उसमें ज़्यादा करना शुरू किया था। तो राजदीप सरदेसाई की तो समझ नहीं आया नौकरी कैसे चल रही है।
अच्छा, एक वो एनडीटीवी की स्टार हुआ करती थी, आजकल उनको पनौती कहते हैं, और उन्होंने भी यूट्यूब चैनल चालू किया था, तो वो आजकल कहाँ है?
हम्म। उन्होंने तो वो मोजो के नाम से एक चैनल अपना बनाया था, और पता नहीं वो भी दरअसल मुझे लगता है कि उनकी जिस तरह जितनी ख़राब उनकी व्यूवरशिप है उस चैनल पे, तो मुझे लगता है कि उन्होंने तो नाइन्टी परसेंट उसमें शायद पेड मेंबर लिए हुए हैं, जो मेरा मानना है।
अब आप बताइए ना कि आपने कोई वीडियो डाला है और आपके वन मिलियन प्लस सब्सक्राइबर हैं और आपको पाँच हज़ार सात हज़ार ये व्यू आते हैं, बाकी वो एनडीटीवी में जुड़ी रही, निश्चित रूप से बड़ा नाम है और सेटअप बढ़िया है, टीम बढ़िया बनाई हुई है।
कि सबसे पहले डिच उन्होंने ही किया था एनडीटीवी को।
एन एनडीटीवी में शुरुआत ही ये जो है, ये जिसे कहते हैं ना कि ब्रेन चाइल्ड जो होता है, ये डॉक्टर प्रणव राय और बरखा दत्त का ही था। तो इंग्लिश वाले थे ये लोग, तो रवीश कुमार थे, तो हिंदी वगैरह तो बहुत बाद में आया है रवीश कुमार तो। तो इन दोनों ने मिलकर ये शुरू किया था एनडीटीवी। और मेरे ख्याल में जो कारगिल वार थी उसके समय बरखा दत्त स्टार बनी थी, ये वहाँ गई थी कवरेज पे। वो फिल्म भी बनी थी एक जिसमें प्रीति जिंटा प्ले किया था, वो ऋतिक रोशन वाली लक्ष्य, उसमें वो कैरेक्टर बताया जाता है कि वो बरखा दत्त पे ही डिज़ाइन किया गया था सारा कुछ उसका जो था।
हम्म। हम्म।
लेकिन जिनका यूट्यूब चैनल है, मैं आपको बताऊं कि जितने भी हम लोगों ने इन सारे पंचमक्कारों के बारे में बात की, उस सब सबसे जो कमज़ोर कंटेंट मुझे लगता है वो उन्हीं का ही लगता है। एक आध शो जो आजकल वो करने लगी हैं कि जैसे वो सी वोटर वाले यशवंत देशमुख हैं, उन्हें बुला लाती हैं। अब चूँकि यशवंत देशमुख अपने आप में जाना माना नाम है और सी वोटर के एनालिसिस और हर जगह आते रहते हैं, तो उन्हें देखने के लिए कुछ लोग उनके वीडियोस पे आ जाते हैं, वरना तो योगेंद्र यादव इनके इंटरव्यू लेना इसी तरह का वो करती हैं, कोई ख़ास है नहीं उसकी। हाँ, उन्होंने कोविड के समय में काफ़ी कुछ काम किया उस पर, और जिस तरह की उन्होंने लाशें जलती हुई दिखाई, हाँ, तो उस समय वो जो सारा एक होता है ना, वो जो इकोसिस्टम लेफ्ट लिबरल वाला ये सब काम करता है,
<laughs> लाशें जलती हुई दिखाई थी तो। जिसने उसकी फिल्मिंग की थी वो अफगानिस्तान में मारा गया।
हाँ, अफगानिस्तान में मारा गया, तो वो सब लोग उनके साथ जुड़ गए थे उस समय। तो उसी समय जो है उनका चैनल मेरे ख्याल में मोनिटाइज भी हुआ था, वरना एक समय तो मुझे लग रहा था कि पता नहीं मोनिटाइज होने लायक उनके व्यू आ रहे हैं कि नहीं, इतनी बुरी हालत में था शुरू में तो। लेकिन अब इन लोगों का आप देखिए ना, मैं आपको बताऊं कि इन लोगों की जो जड़ें हैं नेशनल मीडिया में इतनी गहरी हैं संजय जी, इन्हें अगर आप जैसे वो होता है ना, कोई बड़ा दरख्त जब गिरता है तो उसकी जब जड़ें खोदने जाते हैं तो पता लगा वो मकान की नींव में भी घुसी हुई है और सड़क के पार तक पहुंची हुई है। तो इस तरह तक इनकी नींवें इतनी गहरी हैं और लुटियंस इलाके में इनकी उठ बैठ जिन लोगों के बीच में है, ये महुआ मित्रा जैसे लोग इन्हीं का तो शिकार हुए हैं। जैसे फर्स्ट टाइमर एमपी आते हैं दिल्ली में और उन लोगों को ये घेर लेते हैं, पार्टीज़ और क्लब ये सब, वहाँ पे यारी दोस्ती, उठना बैठना, और फिर वहीं पे इनको ऑफ़र कर दी जाती हैं कि आप इनका ये काम करा दो, आप इनके तरफ से ये क्वेश्चन पूछ दो। संपर्क ऐसे ही कराते हैं। बरखा दत्त का तो जो परसेप्शन है दिल्ली के मीडिया में वो यही है कि इन्होंने लाइजनिंग की खूब अपने समय में, और इन्होंने तो लाइजनिंग वहाँ तक की कि सरकार में किसको मिनिस्ट्री कौन सी मिलेगी, राडिया टेप्स वाला मामला।
राडिया टेप्स।
हालांकि आज तक राडिया टेप्स को ये नकारती ही हैं और लोग कहते भी हैं कि राडिया टेप्स वाला मामला वो साबित नहीं होता या कुछ भी ऐसी चीज़ें हैं उसमें, लेकिन कहीं ना कहीं बिना आग के तो धुआं होता नहीं है, सारी चीज़ें हैं इनकी।
और इन्होंने शेखर गुप्ता के साथ प्रिंट भी इन्होंने ही चलाई, शुरुआत इन्होंने ही की थी, उसके बाद उसको भी छोड़ गई।
ये मुझे इसका कुछ कंफर्म नहीं है कि ये जुड़ी थी कि नहीं उनके साथ, लेकिन
नहीं नहीं बिल्कुल, तो प्रिंट एडवर्टाइज ही यही किया था शुरू में।
नहीं, इसका मुझे कोई आइडिया नहीं है। लेकिन द प्रिंट में तो पैसा टाटा ने लगाया था, उसी के बाद इन्होंने इतना बड़ा सेटअप लगाया। और देखिए द प्रिंट में इतना बड़ा सेटअप लगा हुआ है, लेकिन उनका दफ्तर जो है वो इंडियन एक्सप्रेस की बिल्डिंग में चलता है दिल्ली में। ये जो पंचमक्कार, ये सारे वामपंथी हैं जितने भी, इन्होंने दिल्ली में सेवेंटीज़ तक इतनी प्राइम लोकेशंस पर अपनी ऑफिसेज और अपनी बिल्डिंगें बनाई हुई हैं कि अगर ये उनका किराया भी खाते रहें तो उनकी कई पुश्तें खाती रहेंगी बैठे हुए। बहादुर शाह जफर मार्ग पे आप जाइए, आईटीओ से जब चलते हैं मंडी हाउस की तरफ, तो उधर टाइम्स ऑफ इंडिया की बिल्डिंग के बराबर में इंडियन एक्सप्रेस बिल्डिंग है, उसमें सांध्या टाइम्स का ऑफिस है, नव भारत टाइम्स का ऑफिस पहले उसी में हुआ करता था, द प्रिंट का ऑफिस उसी में ही है, और भी पता नहीं कितने तमाम छोटे बड़े अखबारों के दफ्तर उसमें खुले हुए हैं। तो इन लोगों ने तो बड़ा एक तरफा राज किया है मीडिया इंडस्ट्री पे। अब अब इन लोगों को दिक्कत इस बात की है कि 2014 के बाद से ये सब चीज़ें हो नहीं पा रही हैं, जिस चीज़ की इन्हें आदत पड़ गई थी, तो इधर उधर हाथ पैर मार रहे हैं।
हाँ, मुझे लगता है कि अखबार के माध्यम से तो इनकम में शायद फ़र्क उतना ना पड़ा हो, लेकिन जो पावर ये एक्सरसाइज करते थे वो
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हो आप। उसका कोई मतलब इस बात से नहीं था कि आपके अखबार का कोई प्रसार बढ़ेगा या ज़्यादा से ज़्यादा कुछ सरकारी विज्ञापन वगैरह मिल जाते हैं, इससे ज़्यादा तो कोई संभव नहीं है। अब सरकारी विज्ञापनों के आपको पता है रेट क्या होते हैं, बहुत कम रेट होते हैं, उससे तो उतने का कागज़ लग जाता है उसमें, बड़े बड़े गजट छपते हैं बीस बीस पेज पेज के, पैसा बहुत कम मिलता है उसमें। लेकिन इनकी बढ़िया दखलंदाजी थी। और एनडीटीवी ने आप समझिए कि सत्ता के साथ दोस्ती करके जो मैंने देखा, इवेंट बहुत बड़े बड़े कराए और कई एनजीओज अपने सपोर्टिंग बनाए हुए थे।
एक तरह से ये लोग सत्ता के दलाल बन गए थे।
बिल्कुल बिल्कुल। और जिस तरीके से ये बड़े बड़े इवेंट कराते थे। इनके इवेंट में अमिताभ बच्चन सारा सारा दिन बैठे हुए हैं आके, और बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ को ये सारा दिन बुलाते थे। और कुछ एनडीटीवी वालों ने तो कुछ इस तरह के, मैं नाम अभी मुझे ध्यान नहीं आ रहा कि कुछ एनजीओज भी बनाए हुए हैं सपोर्टिंग। तो ऐसा तो है नहीं कि कि राधिका राय और प्रणब राय बिल्कुल सड़क पे आ गए हैं।
एक एनजीओ फंडिंग के लिए ये बना हुआ है ना कि आईपीएसएमएफ वाला, independent and public spirited media foundation.
<laughs> हाँ। हाँ। हाँ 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 हाँ।
ये इसमें किसका किसका, अजीम प्रेम जी का, ओमिडयार का, सो, सोरोस के इनका उनका पैसा लगा हुआ।
हाँ, वो उसमें पैसे डालते रहते हैं।
ये लोग किसको किसको फंड करते हैं देखिए, ये लोग वायर को फंड करते हैं, स्क्रॉल को करते हैं, न्यूज़ लॉन्ड्री टाइप को करते हैं, और आपके क्या है वो न्यूज़ मिनट धान्या राजेंद्रन वाला, इन सबने तो ये सब उसी इकोसिस्टम के हैं।
हाँ। हम्म। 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 हाँ, लेकिन आपने इन्हें नाम बढ़िया दिए हैं, द लायर,
<laughs>
न्यूज़ लॉन्डी। ये सही बता रहा हूँ, बड़ा प्रचलित हो गया है। दिल्ली में लोग, हमारे पत्रकार साथी हैं, वो बात करने लगे हैं। किसी को ये पता नहीं कि ये कहाँ से आया शब्द निकल के, लेकिन वास्तव में ये प्रचलन में आ गए हैं धीरे धीरे। द लायर और न्यूज़ लॉन्डी, ये सब अच्छा आपने चलाया।
मैंने इनके नाम रखे देखिए, द न्यू द लायर,
हम्म हम्म
और स्क्रॉल का नाम है द ट्रॉल,
हम्म वो असत्य हिंदी।
असत्य हिंदी, न्यूज़ लॉन्डी। न्यूज़ लॉन्डी मेरा मेरा दिया हुआ नाम नहीं है, न्यूज़ लॉन्डी का कॉपीराइट जो है वो अजीत भारती के पास है।
अच्छा। हम्म अच्छा, अजीत भारती ने चलाया हुआ।
<laughs> मैंने उसको पॉपुलर किया।
अच्छा
इसी तरह से पंचमक्कार का भी कॉपीराइट संदीप देव का है, मैंने उसको पॉपुलर किया, मैंने उसको पॉपुलर किया।
अच्छा। हाँ, वो तो आपने एक बार बताया था कि संदीप देव का है। हम्म नहीं देखिए संजय जी, यही तो बात मैं कहना चाह रहा था जहाँ से हमने शुरुआत की थी।
तो लेकिन दी दी लायर और दी ट्रॉल ये दोनों मेरे अपने।
हाँ, तो मैं आपसे यही तो कह रहा था, यहीं से हमने शुरुआत भी की थी कि एक मंच होता है जो आपने जिस तरीके से मंच बनाया है, मैं तो फिर आपको लग रहा होगा मैं आपकी तारीफ बहुत ज़्यादा कर रहा हूँ, लेकिन ये हकीकत बात है, इसकी आवश्यकता थी। एक होता है ना कि जो कनेक्ट कर लेना सब चीज़ों को, कुछ चीज़ें तो हैं कि बिखरी हुई हैं, सब अपनी अपनी कहानी कह रहे हैं, लेकिन एक संयुक्त मंच पे आना और उन सब का एक दूसरे से जुड़ना, जो काम आज तक ये सब लोग करते आए हैं वो अब हो रहा है। जो राष्ट्रवादी पत्रकारिता कर रहे हैं या जिन्हें कहते हैं, जिन पे ये लोग दक्षिणपंथी होने का ठप्पा लगाते हैं, मैं उसे उचित भी नहीं समझता, वो अब काम हो रहा है। और ये सबसे बड़ी पीड़ा इन लोगों की यही है। और आप आप और हम देखिए, इन लोगों की आप शरारत भी देखिए, आप और हम इन लोगों के सबके खुलकर नाम ले रहे हैं, ये अपने शो में कभी किसी का नाम नहीं लेते। इन्हें लगता है कि हमारे नाम लेने से ही कहीं इन्हें दो चार लाख रुपए <laughs> या इनके जो है डॉलर्स कुछ ज़्यादा ना आ जाएं। <laughs> ये इतने होशियार लोग हैं। हम तो बेबाक तरीके से बात कर रहे हैं, हमने किसी किसी हमने परहेज नहीं किया। हर चैनल का, छोटे पत्रकार का, बड़े पत्रकार का, सबने हमने नाम लिया, हमने क्रेडिट भी दिया कि ये उसका प्रचलित किया हुआ है, फलां का, अजीत भारती का, हमने सबका नाम लिया। हम इस बात से कोई झिझक नहीं करते हैं। लेकिन इनके शोज़ में आप चले जाइए, ये किसी को कोट नहीं करते, ये इवन ये एक दूसरे को भी कोट नहीं करते। अजीत अंजुम ने एक आध दफ़े रवीश के बारे में जिक्र किया है, या रवीश ने एक आध दफ़े उसके कटसी में अजीत अंजुम का जिक्र कर दिया, वरना ये कभी नहीं करते हैं। आशुतोष कभी रवीश के बारे में बात नहीं करता। बरखा दत्ता और रवीश का छत्तीस का आंकड़ा है, कोई आपस में तालमेल नहीं है। बहुत मैं आपको बताऊं, एकदम अंद, अंदर खाने की बात है ये, इन दोनों में बिल्कुल नहीं बनती। रवीश कुमार ने बरखा दत्त के बारे में अपने इंटरव्यू में, शायद बीबीसी या पता नहीं अजीत अंजुम के इंटरव्यू में ही कहा है कि जो बरखा दत्त आज इनसे अलग हुई है डॉक्टर प्रणव राय से, वो एक बार ऑफिस में बेहोश हो गई थी तो प्रणव राय ने अपने हाथों से तलवे रगड़े थे बरखा दत्त के, तब वो होश में आई थी। मैंने तो ऐसे भी देखा है। तो ये एक दूसरे से बड़ा अलग रहते हैं, ये इस तरह से प्रमोट नहीं करते। ये अभिसार वगैरह तो चेले हैं रवीश कुमार के, कि साहब godi media का नाम जो है वो रवीश शर्मा, रवीश कुमार ने चलाया, तो हाईलाइट करते रहते हैं, तो चेले हैं सब उनके। लेकिन मैंने कभी नहीं देखा कि राजदीप ने कभी रवीश कुमार के बारे में कहा हो, या रवीश ने कभी राजदीप के बारे में एक शब्द बोला हो, या बरखा दत्त अपने शो में कभी इनका किसी का नाम लेते हो। बस एक इनका जो मेन टारगेट रहता है वो अर्नब गोस्वामी है। अर्नब गोस्वामी को तो ये कहीं ना कहीं घेर ही लेते हैं।
<laughs>
<laughs> अर्नब गोस्वामी को ले
अर्नब गोस्वामी ने एक बहुत बड़ा अपराध किया है,
हम्म,
और वो अपराध ये किया है कि उसने राजा के कपड़े उतार दिए सबके सामने।
बिल्कुल,
वो जो उसने 2014 में जो राहुल गांधी का जो इंटरव्यू <laughs> दिया लिया था टाइम्स नाउ की तरफ से, उस इंटरव्यू से सभी को राहुल गांधी का असली बौद्धिक स्तर पता चल गया।
हाँ।
और वो ऐसा अपराध है जिसके लिए ये पूरा का पूरा इकोसिस्टम अर्नब गोस्वामी को कभी भी माफ़ नहीं कर सकता।
और आप देखिए रवि, ये जो सब लोग हैं, ये अर्नब गोस्वामी को थोड़ा सा क्या कहते हैं ना कि हे दृष्टि से देखते हैं कि अरे यार इसे कोई नॉलेज वॉलेज नहीं है, ऐसे बकवास करता रहा, चिल्ला चिल्ला के पत्रकारिता करता है, इस तरह की करता है। लेकिन अर्नब गोस्वामी की मैं तारीफ़ सिर्फ इस बात के लिए करता हूँ कि जब राजदीप सरदेसाई को नौकरी से निकाला गया तो वो घर पे बैठा रहा कई महीने तक, उसे कहीं नौकरी नहीं मिली।
और सुधीर चौधरी की जब खटपट हुई जी न्यूज़ में, तो सुधीर चौधरी भी, लोगों ने सोचा कि सुधीर चौधरी पता नहीं क्या करेगा, उसने भी जाके आज तक में नौकरी कर ली। लेकिन अर्नब गोस्वामी ने चैनल बनाया, दावा किया, वहाँ पे ठोक के कहा कि एक साल के अंदर इसे नंबर वन लाऊंगा टीआरपी में, जिसे कहते हैं कि ये टीआरपी के फ्रॉड और ये सब चीज़ें जो हुई थी, सारा घटनाक्रम उसी समय हुआ था। अर्नब गोस्वामी ने इन्हें कैसे बीट कर दिया, ये सारी चीज़ें उसी समय एक्सपोज हुई थी। तो अर्नब गोस्वामी की मैं तारीफ़ इसलिए करता हूँ कि वो नौकरी का मोहताज नहीं हुआ, उसने कैसे भी हो, उसने चैनल बनाया और जिस सोच से वो काम कर रहा है, अर्नब गोस्वामी ने उसी तरह का चैनल बनाया और अपने चैनल को आगे बढ़ाया, नेटवर्क को बढ़ा रहा है, बढ़िया चल रहा है काम उसका, अर्नब गोस्वामी का। लेकिन ये सब तो नौकरी के लिए मजबूर हो गए, आशुतोष को तो नौकरी भी नहीं देगा कोई।
<laughs> अभी एक चला था एक, एक गॉसिप चला था, मैंने भी उसका जिक्र किया था, एक उसके ऊपर मैंने बनाया था एक शो।
हम्म हम्म अच्छा,
रवीश जो है वो नौकरी ढूंढ रहा है
हाँ, आपने बनाया था एक वीडियो,
और रवीश को वायर ने भी नौकरी देने से मना कर दिया,
वायर ने भी और शायद द प्रिंट ने भी, आप, आपने प्रिंट, हाँ हाँ बिल्कुल,
प्रिंट ने भी मना कर दिया, और लौंडी ने भी मना कर दिया। बताइए आप, इतनी बुरी स्थिति आ गई रवीश कुमार की।
हाँ तो है इनकी स्थिति, इन्होंने खुद ही खराब की है।
तो भाई क्यों चाहिए जब आप अपना खुद का चला रहे हो?
हाँ, मुझे भी आश्चर्य है, इतनी बढ़िया आपकी व्यूअरशिप है और इतना वो मिल रहा है, कहीं ना ऐसे तो डर नहीं सता रहा है कि अगर मोदी जी तीसरी बार आ गए तो यूट्यूब ना खरीद ले अडानी।
ये तो आज की हेडलाइन हो सकती है
हेडलाइन हो सकती है।
कि कहीं यूट्यूब ना खरीद ले अडानी।
मतलब हाँ, तो इन्हें ये इस बात का डर हो कि हो सकता है कि कल यूट्यूब ये कहे कि हम जो अपना दिल, जो अपना इंडिया का जो अपना ऑपरेशंस है उसको हम उसकी बिड लगाते हैं। <laughs> और पता लगा वहाँ अडानी ने उसको भी खरीद लिया, तो हो सकता है कि इन्हें इसकी भी चिंता रहती हो कि यार फिर क्या करेंगे अगर यूट्यूब भी बंद हो गया।
अब अडानी के पीछे इतना पड़े ये। अब आप देखिए कि मैं तो इनके शुक्रगुजार हूँ, सही बताऊँ मैं इनका आभारी हूँ बहुत अधिक कि मैंने तो कभी कोई शेयर ख़रीदे नहीं थे ज़िंदगी में, कोई शेयर नहीं ख़रीदा, एक भी सिंगल शेयर नहीं खरीदा।
हम्म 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 अच्छा अच्छा अच्छा।
अब इन्होंने जब अडानी का शेयर जो था वो अचानक इन्होंने उसको हिंडनबर्ग वाला करके वो सब नाटक वाटक किया और वो एकदम से कोलैप्स किया, तब किसी ने मुझको कहा कि भाई बहुत अच्छा मौका है, ले लो।
हम्म ले लो, हम्म
तो अब आप ये देखिए कि <laughs> मेरे पास डीमैट अकाउंट नहीं था।
अच्छा।
<laughs> तो वो डीमैट अकाउंट बनाने में <laughs> वो उसको करने में मुझे थोड़ा सा समय लग गया, चार छः दिन।
हम्म
तो वो जो लोएस्ट पे गया था 395 पे, तो 395 पे नहीं ले पाया उसको मैंने, उसको अडानी पोर्ट्स के शेयर लिए और मैंने उसको फाइनली जब मैंने उसको डीमैट अकाउंट अकाउंट मेरा बन गया, वो हो गया सब पूरा सब उसका, तब मैंने उसको लिया 566 पे,
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, जब वो दोबारा चढ़ने लगा।
तो तब वो 566 पहुंच गया था वापस।
अच्छा अच्छा। हम्म।
395 पे नहीं ले पाया मैं क्योंकि मेरे पास डीमैट अकाउंट नहीं था, मैंने कभी शेयर खरीदे नहीं था, तो डीमैट अकाउंट बनाया ही नहीं था।
अच्छा। हम्म।
और इनको मैं धन्यवाद देता रहता हूँ। वो 566 जो है वो अब 1100 के पहुँचने वाला है,
<laughs> डबल होने वाला है।
मैं कहा डबल होने वाला है। ना इन्होंने ये काम किया होता, ना मेरे जैसा व्यक्ति शेयर खरीदने में गया होता।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, वो तो बहुत बड़ा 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 ब्लंडर था वो, और अब उस इसीलिए उसका रिपोर्ट का कोई जिक्र ही नहीं करता।
अब वो वापस वापस सोलहवें स्थान पे पहुंच गया है और जिस तरह से मार्केट चल रहा है उस तरह में फिर वो पहले स्थान पे पहुंच जाएगा कुछ दिनों में।
हाँ।
तब फिर पूछेंगे हम फिर राहुल गांधी से भी क्या हुआ।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
राहुल गांधी से तो क्या पूछेंगे, वो तो हम आगे बात करेंगे, लेकिन इनसे तो सबसे पूछेंगे ना जो इन्होंने हल्ला गुल्ला किया था और पूरा का पूरा जो है वो अडानी को मिला दिया था मोदी के साथ में।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। मैं तो मैं संजय जी अक्सर एक बात कहता हूँ, मैं लगभग तीन साल से अपने वीडियोस में ये बात बार बार कहता हूँ कि राहुल गांधी और ये सारे जितने लोग हैं ये कहते हैं अडानी अंबानी इन सब के पीछे के सब देश को बेच दिया, पिछले चुनाव में अंबानी का था, इस बार अडानी का है, राहुल गांधी का। तो मैं तो ये भी कहता हूँ कि अपने घोषणा पत्र में लिख देना चाहिए कि अगर हमारी सरकार बनी तो अंबानी और अडानी की दुकान बंद करा देंगे हम, हिम्मत है तो कांग्रेस के घोषणा पत्र में लिख दें।
राजस्थान और छत्तीसगढ़ में नहीं करा पाए, देश में क्या कराएंगे।
नहीं लिखे ना उस बात को।
ये तो मुझे लगता है सिर्फ ब्लैकमेल करने के लिए करते हैं।
अगर इन्हें लगता है कि इन सब चीज़ों से जनता प्रभावित होती है या उसकी मानसिकता बदलती है पूंजीपतियों के खिलाफ, अब आप बताइए कभी एक समय टाटा बिरला हुआ करते थे, सारी चीज़ें टाटा बिरला के पास में थी, वो बिरला जी हमेशा राज्यसभा में गए, हिंदुस्तान टाइम्स अखबार जो है वो कांग्रेस का गुणगान करता था, बल्कि मेरा मानना है कि मुखपत्र था। मैं जिन दिनों की बात बता रहा हूँ ना, जिन दिनों हमारी चिट्ठियाँ नहीं छपती थी इसमें, ये हिंदुस्तान और हिंदुस्तान टाइम्स पूरा ग्रुप ये कांग्रेस का मुखपत्र था। इंदिरा गांधी जो कहती थी वही हेडलाइन होती थी अखबार की कि आज प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा, आज प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा। और बिरला साहब जो स्वर्गवासी हो गए वो भी, और उनकी बेटी शोभना भरतिया भी, ये तो राज्यसभा में लगातार बने रहे, लंबे समय तक राज्यसभा में रहे। तो मीडिया का और इनका ये तो लोग सब लोगों को ऐसे ही बदनाम कर रहे हैं, इनका तो पुराना नाता रहा है और ये चोली दामन का साथ है और ये सब ये, रह, ये हमेशा रहेगा।
पुराना नाता है।
आप देखिए ना, क्या अमेरिका में नहीं है जितने भी हैं कि सी एन एन उसे सपोर्ट करता है और फॉक्स उसको सपोर्ट करता है, दूसरा ग्रुप उसके साथ है। इंग्लैंड में चले जाइए आप, इंग्लैंड में सारा मीडिया ऐसे ही है कि ये रॉयल फैमिली का मुखपत्र है, ये फला का है, ये कंजर्वेटिव का है, ये उनका है, सब जगह है ये, कहाँ नहीं है। यहाँ तो नाक वैसे ही बदनाम किया जा रहा है कि साहब यहाँ मीडिया इस तरह से है, godi media फलाना, बेकार बदनाम कर रहे हैं लोग।
अंत में ये बताएं कि ये जो सारा जो सारी पीड़ा जो दिखती है आपको, क्या ये इस कारण से है कि मीडिया जगत में इंटरनेट के कारण में एक वास्तविक लोकतंत्र आ गया है।
बिल्कुल, ये तो शुरुआत में ही कहा मैंने आपको, वो जो मंच वाली बात मैं कह रहा हूँ, सोशल मीडिया ये भी तो एक बड़ा मंच मिला है कि जिसे अखबार में नौकरी नहीं मिली, जिसे चैनल में नौकरी नहीं मिली, उसके पास एक अपना मंच है। और देखिए संजय जी, मेरा मानना है कि हर इंसान में एक एक टैलेंट होती है, उसे उस टैलेंट को जिस दिन वो पहचान लेता है कि साहब मेरे अंदर इस बात की खूबी है, मैं ये कर सकता हूँ। जैसे आप बहुत अच्छी गहलोत साहब की मिमिक्री कर देते हैं <laughs> तो या अजीत भारती जो है अपने वीडियो में रवीश कुमार को जिस तरीके से लपेटता है और बनाता है वीडियो, तो जिस दिन इंसान को अपने उस स्किल पे भरोसा हो जाता है तो उसके लिए मंच मौजूद है, बस आप शुरू कीजिए, आपके पास तैयार है। और देखिए सबसे इस सिस्टम की सबसे खास बात क्या है, रेवेन्यू मॉडल बहुत बढ़िया है। आप पहले अखबार शुरू करेंगे, उसके लिए आपको मान्यता करानी होगी अखबार की, तीन साल आपको अपने जेब से खर्च करना पड़ेगा।
तो कौन कहता है कि आसमान में सुराख नहीं हो सकता?
हाँ, मान में सुराख नहीं होता। हाँ, तो वो सब चीज़ें हैं, वो मंच आया है और सब अब देखिए हकीकत बात आप ये देखिए, ये सब लोग जिन्होंने कभी एक छत्र राज किया वामपंथियों ने, आज ये सब इसी मंच पे आ गए हैं, अपना मंच छोड़ के इधर भाग रहे हैं। इन्हें लग रहा है कि वहाँ पे अच्छा खासा पैसा भी है, फॉलोअरशिप है और आपकी एक व्यक्तिगत फॉलोअरशिप है। आप ये नहीं है कि आप किसी कंपनी के साथ काम कर रहे हैं तो उस कंपनी का है। आप पहले अगर लेख भी लिखते थे, आपने किसी अखबार में लेख लिखा या रिपोर्टिंग भी कर रहे हैं तो उस अखबार का जो स्टेचर है वो बढ़ता था। लेकिन स्वतंत्र हैं, अब आप जो भी कर रहे हैं अपने लिए कर रहे हैं, आप अपना काम कर रहे हैं और आपकी जो टैलेंट है या आपकी जो बोलने की क्षमता है या जो चीज़ आप कंटेंट लाते हैं उसे अप्रिसिएशन।
आप स्वतंत्र हैं, बिल्कुल, आप में दम होगा तो पब्लिक आपको फॉलो करेगी, और बिल्कुल, और दम नहीं होगा तो आप कुछ भी करते रहिए, लोग नहीं आएंगे आपके पीछे।
बिल्कुल बिल्कुल, ईमानदार प्लेटफॉर्म नहीं आएंगे। बिल्कुल, जैसे राजदीप सरदेसाई के अभी एक लाख ही हुए हैं, वो है ही नहीं दम।
क्योंकि ये मैं देख रहा हूँ और ये मेरे और भी जैसे आपके अकेडमिया वाले जितने भी हैं ना, वो बड़े व्यथित हैं, क्योंकि वो अपने <laughs> सिस्टम में इस तरह से रचे बसे हुए हैं, बस वही और उनके कैप्टिव ऑडियंस, उनके स्टूडेंट्स, और वो देखते हैं कि साहब कि कोई नया व्यक्ति आके और इतिहास पढ़ा रहा है, उसके लाखों फॉलोअर्स हैं, और फिर प्रोफेसर साहब ट्राई करते हैं तो उनके पांच फॉलोअर्स आते हैं।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ। और ये अभी एक प्रोफेसर ने बड़ा तमाशा किया दिल्ली यूनिवर्सिटी के कि साहब मैं सत्य हिंदी डॉट कॉम पे जाता हूँ और वामपंथी है नंबर वन का, समाजवादी पार्टी का प्रवक्ता बन चुका था वहाँ पे, और अखिलेश यादव उसकी शादी में भी गए थे।
हम्म।
अभी उसने बड़ा एक तमाशा क्रिएट किया कि मुझे जो है नौकरी से इसलिए निकाला गया क्योंकि मेरी सोच वामपंथी। एडोक बेसिस पे दिल्ली यूनिवर्सिटी में लगभग चार पाँच हज़ार लेक्चरर हैं जो असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, एडोक बेसिस पे काम करते हैं। तो इस समय दिल्ली में आपको बताता हूँ, आप ये बड़ा एक इशू बन रहा है दिल्ली में कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में उन लोगों को हटाया जा रहा है जो वामपंथी सोच के हैं या प्रो बीजेपी नहीं है। और ये एक बहुत बड़ा क्या कहना चाहिए कि भ्रम की स्थिति पैदा करने की कोशिश की जा रही है कि अब एडोक बेसिस पे जिनके, इनका तो आपको पता है कि हर साल रिन्यू होता है, हर साल वो बोर्ड बैठता है और फिर इंटरव्यू होता है और उसके बाद रिन्यू करते हैं, आपकी पुरानी रेटिंग देखी जाती है, बच्चों से फीडबैक लेते हैं, उसके आधार पे आपको अगले साल के लिए किया जाता है। बहुत से लोग पंद्रह पंद्रह साल से इसी तरह से काम कर रहे थे। अब ये इन्होंने ये फैला दिया है कि जिसे कहूँगा मैं तो मिथक ही फैलाने की कोशिश कर रहे हैं दिल्ली में कि इसकी लिस्ट अब आरएसएस के मुख्यालय जाती है, वहाँ से जो फाइनल होकर <laughs> आती है तो उस उन लोगों को इसमें रखा जाता है।
हम्म।
और मैं कहता हूँ कि अगर ऐसा है तो इसमें क्या गलत है जो आप लोगों ने किया है। मैं जैसे कहता हूँ कि मोदी जी ने तो वही किया जो आप लोग करते हैं आज तक, मीडिया को अपने जेब में रखा, सारे नेटवर्क आपके अपने थे, सारे पब्लिकेशन आपके थे। अगर मोदी जी ने एक दो अपने समर्थन में खड़े, सारी यूनिवर्सिटीज़ में आपके थे।
सारे सारी यूनिवर्सिटीज में एकाधिकार रखा।
देखिए मैं तो इसका राज्यसभा से जोड़ता हूँ संजय जी, आज कितना कितना समय हो गया मोदी जी को, दस साल हो गए सेंटर में बीजेपी को आए हुए, राज्यसभा में अपने दम पे बीजेपी आज भी नहीं खड़ी हो पा रही। तो ये तो जिस जिस तरीके की जड़ें मैं बता रहा हूँ ना, जितने गहरे घुसी हुई हैं, ये तो शायद एक टर्म नहीं, नरेंद्र मोदी जैसे लोगों को कम से कम चार पांच टर्म तक लगातार आना होगा तब चीज़ें ये बदलेंगी, वरना इतने गहरे तक इनकी पैठ हो चुकी है इसमें, ये बदलेगा नहीं। तो अब ये इशू बनाया जा रहा है कि साहब भर्तियाँ जो है आरएसएस के मुख्यालय से हो रही हैं, धारणा देखिए किस किस तरह की बनाते हैं और इन्हें फैलाने वाले भी बहुत मौजूद हैं, तुरंत लपक लेते हैं। वो आरफा मैडम है, उन्होंने इंटरव्यू कर लिया उस प्रोफेसर का, और हाँ सत्य हिंदी वालों ने भी शायद किया है, मैंने देखा नहीं लेकिन कोई बता रहा था।
<laughs>
तो इंटरव्यू किए जा रहे हैं उनके, बस कि मोदी के खिलाफ बोल दे कोई।
हम्म। तो आइए फिर अब इस चर्चा को हम यहीं पर विराम देते हैं और सभी दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हर्ष जी। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
धन्यवाद।